So good afternoon friends. ऐसा है ऑनलाइन ज़्यादा है शायद। हाँ बैठो बैठो। सो, ऐसा है हम लोग जो रिवीजन करेंगे एकदम क्विक रिवीजन रहेगा, रीकैप रहेगा। That means हम जो भी पढ़ चुके हैं, और रिवीजन का मतलब ही है कि हम ये मान लेंगे कि आपने ये पहले पढ़ा है। सो, <clears throat> खुद ने भी पढ़ा है, सिर्फ क्लास में नहीं, खुद ने भी पहले एक बार कम से कम पढ़ के हुआ है, तो इसके रिवीजन का मतलब होगा। और साथ ही साथ हमको जो अमेंडमेंट्स हैं, अमेंडमेंट्स वैसे आरटीपी में आए हैं और आरटीपी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, बहुत सारे अमेंडमेंट्स बहुत ही आसान है, तो वो अमेंडमेंट्स अपने को देखना है। वैसे आपने आरटीपी देखा होगा, आरटीपी रिविजनरी टेस्ट पेपर्स, उसमें पहले जो पेजेस होते हैं उसमें amendment दिया होता है, तो वो अमेंडमेंट्स भी अपन यहाँ पे देखेंगे। तो अमेंडमेंट्स बहुत ही आसान से हैं। एक तो जैसे स्मॉल Company की डेफिनेशन है, सबसे पहली चीज़ जो आपको याद होगी, स्मॉल Company की डेफिनेशन में दो लिमिट्स हैं, एक पेड अप कैपिटल की, दूसरी टर्नओवर की। तो वहाँ पे अभी दो करोड़ और बीस करोड़ की लिमिट थी, वो दो करोड़ और बीस करोड़ चेंज होके चार करोड़ और चालीस करोड़ हो गई है। ठीक है, तो चार करोड़ ये पेड अप कैपिटल की लिमिट है और चालीस करोड़ ये आपके टर्नओवर की लिमिट है। तो ये दोनों लिमिट्स चेंज हुई है। तो अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, क्योंकि वैसे भी इस पे बहुत क्वेश्चंस आते रहते हैं स्मॉल Company पे, और यहाँ पे क्योंकि चेंज आया है तो मे बी इस पे और क्वेश्चंस पूछने के चांस बढ़ जाते हैं। बाकी कुछ अमेंडमेंट्स तो अपने बुक में ऑलरेडी हैं, अगर नहीं होंगे तो ध्यान रखना। जैसे अब चलो एक काम करते हैं, ये एक जो था ये डेफिनेशन वाले amendment थी, बाकी अपन एक काम करते हैं, जैसा जैसा हम आगे बढ़ते हैं तो साथ में रिवीजन भी करते हैं और उसके साथ में ये अमेंडमेंट्स अपन देख लेंगे। सेक्शन वाइज मैंने यहाँ लिस्ट लेके आया हूँ आपके लिए और हम इसी के थ्रू रिवाइज करेंगे। सो, क्योंकि अपने पास सिर्फ सिक्स आवर्स है, सिक्स आवर्स में अपने को क्विक रिकैप करना है, तो उसमें अपन सेक्शंस के हिसाब से रिवाइज करना चालू करेंगे। पहले कुछ सेक्शंस हैं जो कि ऑलरेडी फाउंडेशन लेवल में आपने पढ़े थे, तो इसको मैं डीप में रिवाइज नहीं करता हूँ, ऊपर ऊपर आपको बता देता हूँ। जैसे सेक्शन वन आपको पता है, जिसमें short title, extent, commencement and applicability है, ये एक्ट किस किस को लगता है, कहाँ कहाँ लगता है, ये सब पढ़ा है आपने। सो, बहुत ज़्यादा काम का नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, बट आगे कहीं ना कहीं काम आता है। जैसे अकाउंट्स ऑफ द Company में आप देखते हो, इंश्योरेंस कंपनीज वगैरह को भी ये रूल लगते हैं, बट थोड़े से उनके रूल्स बदल सकते हैं क्योंकि उनका स्पेशल एक्ट कुछ और बोलता है, तो वो फॉलो करना है। फिर सेक्शन टू में डेफिनेशंस है, जिसमें आपको स्मॉल Company की डेफिनेशन, क्योंकि amendment है तो ये अब इंपॉर्टेंट हो जाती है, एग्जाम में पूछने के चांस बहुत बढ़ जाते हैं। इसके अलावा प्राइवेट Company की डेफिनेशन है और बाकी भी जो फर्स्ट चैप्टर में डेफिनेशंस है, ज़्यादातर डेफिनेशंस पे कहीं ना कहीं क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो हर एग्जाम में देखा गया है एक डेफिनेशन तो आती ही है, या तो होल्डिंग सब्सिडरी आएगी या स्मॉल Company आएगी, कुछ ना कुछ पूछते ही हैं। तो डेफिनेशन वाले पॉइंट्स को करना है। यहाँ हम वो चीज़ फिर से नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है वो चीज़ें, तो अपने पास लिमिटेड टाइम है, तो अपन वो वाला पॉइंट भी स्किप करेंगे।
थर्ड वाला Formation of Company, इसी को हम दूसरे शब्दों में काइंड्स ऑफ Company बोलते हैं। तो काइंड्स ऑफ Company में, अ, पहले बताया है पब्लिक, प्राइवेट, ओपीसी, फिर limited by share, limited by guarantee and unlimited. Again ये भी सेक्शन वैसे देखा जाए तो एग्जाम में पूछने का कोई सवाल नहीं आता, तो सेक्शन 1, सेक्शन 3 ये नहीं पूछे जाएंगे। सेक्शन थ्री ए एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसमें बताया गया है मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स से कम हो गई अगर मेंबर्स की संख्या तो क्या होगा। तो इसमें आपको पता है छः महीने तक के आपको फिर से बढ़ा के उतने लेवल पे ला लेना है। जैसे सात लोग थे और दो की डेथ हो गई और उनके नॉमिनी एग्जिस्टिंग मेंबर ही थे, तो ऐसे केस में पाँच ही मेंबर बचे हैं, तो पाँच मेंबर्स से फिर से सात करना पड़ेगा विद इन सिक्स मंथ्स। अगर आप छः महीने में नहीं करते हो तो फिर सबकी लायबिलिटी इंडिविजुअल पर्सनल हो जाएगी after those six months, and who are aware, जिनको पता है। <clears throat> M O A, A O A नहीं पूछा जाता, इसके ऊपर की डॉक्ट्रिन पूछी जाती है, बट अगेन वो हम रिवाइज नहीं करेंगे क्योंकि ये फाउंडेशन वाली ही चीज़ है, ऑलरेडी आपको अच्छे से पता है, ये हम मान के चलते हैं। फिर सिक्स भी कोई काम का नहीं है, act to override memorandum article. Seven exam में क्वेश्चंस आते हैं कई बार इस पे, what are the documents and information required to be filed, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको फाइल करना पड़ता है वाइल इनकॉर्पोरेटिंग अ Company. कई बार स्पेसिफिक क्वेश्चन आता है वाइल इनकॉर्पोरेटिंग ओपीसी पूछ लेता है, तो बाकी सात डॉक्यूमेंट्स वही हैं, अलग से कोई और डॉक्यूमेंट नहीं है, एक एक्स्ट्रा नॉमिनी की कंसेंट लगती है वहाँ पे। वैसे ही कभी सेक्शन एट Company पूछ लेगा तो यही सात डॉक्यूमेंट्स हैं, इसके अलावा एक एक्स्ट्रा लाइसेंस की कॉपी आपको फाइल करना पड़ता है। तो वो एक छोटे-छोटे से पॉइंट्स कई बार आते हैं। फिर सेक्शन एट Company पे काफ़ी बार क्वेश्चंस आते हैं, भले ही फाउंडेशन में आ चुका रहता है बट फिर भी इंटर में फिर से क्वेश्चन पूछा जाता है, और ख़ास तौर पे वो डिविडेंड वाला ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि डिविडेंड बांटना कि नहीं बांटना, Company बंद हो रही है उस टाइम बांट सकते क्या, तो कभी भी नहीं बांट सकते, पहले भी नहीं, Company बंद होते वक्त भी नहीं। सो क्वेश्चन बैंक में इसके भी क्वेश्चंस हैं। Effect of Registration पे यहाँ आप क्वेश्चन नहीं आते, वो फाउंडेशन लेवल पे आते हैं, परपेचुअल सक्सेशन वगैरह। Effect of M O A, A O A में एक क्वेश्चन बनता है, आउटसाइडर्स के साथ कोई बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनता, जिसमें आपको याद होगा मिस्टर एल एक, अ, एडवोकेट है, उसने बोला Company बनाते वक्त कि मुझे Articles के थ्रू लीगल एडवाइजर अपॉइंट करो। याद आ रहा है कुछ ऐसा पढ़ा है कहीं? सो एक क्वेश्चन होगा आपके बुक में, होगा या नहीं है मेरे को पता है, तो उसमें दिया हुआ है कि, अ, एक व्यक्ति होता है Company बनाने में हेल्प करता है और वो बोलता है, अ, Company के मेंबर्स को जो सब्सक्राइबर्स हैं कि मेरा नाम लिख दो Articles में कि जब Company बन जाएगी तो मुझे आप लॉ ऑफिसर अपॉइंट कर दोगे। सो, अ, लिख दिया जाता है Articles में, और उसमें ये भी लिखा होता है कि इसको निकाला नहीं जा सकता जब तक वो कुछ गड़बड़ ना करे। फिर भी Company कुछ टाइम बाद उसको हटा के दूसरे व्यक्ति को अपॉइंट कर देती है। तो क्या ये किया जा सकता है? क्या Company बाइंड हो गई थी? तो आंसर इज नो, क्योंकि बाइंडिंग रिलेशन किसका बनता है? तो मेंबर्स और Company के बीच बाइंडिंग रिलेशन होता है, आउटसाइडर के साथ कोई बाइंडिंग रिलेशन नहीं होता। फिर उसमें एक पॉइंट और है कि अगर वो मेंबर होता तो क्या वो ये राइट एक्सरसाइज करवा सकता था? तो again answer will be no, क्योंकि ये अधिकार उसको एज मेंबर थोड़ी मिल रहा है कि उसको लॉ ऑफिसर अपॉइंट कर रहे हैं, ये मेंबर वाला राइट नहीं है, तो वो वाला राइट एनफोर्स नहीं करवा सकता वो, ठीक है। सो ये सेक्शन 10 पे ये क्वेश्चन आता है। टेन ए पे क्वेश्चन, अ, वैसे पूछना चाहिए बट पूछे नहीं जाते, मेरे हिसाब से आ सकता है। सो आपको ध्यान रखना है टेन ए में दो चीज़ है, कई बार हम भूल जाते हैं, हमको सिर्फ ये लगता है Commencement of business, बट इसमें दो चीज़ है, Commencement of business plus borrowing. Borrowing भी नहीं कर सकते आप जब तक दो कंडीशन पूरी नहीं होगी। पहली कंडीशन है 180 डेज के अंदर आपने डिक्लेरेशन फाइल करना चाहिए। डिक्लेरेशन में लिखा होता है कि जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने पैसा लगाने की बात किए थे, शेयर्स खरीदे थे, उन्होंने पैसा दे चुके हैं। ये एक डिक्लेरेशन होता है which is to be verified by a chartered accountant, company secretary और कॉस्ट अकाउंटेंट। एंड साथ में कोई एक्स्ट्रा लाइसेंस लगते हैं तो वो भी आपको लगाना पड़ता है। जैसे अगर आपकी कंपनी ब्रोकरशिप कर रही है तो सेबी का लाइसेंस होगा, अगर आप फार्मास्यूटिकल में डील कर रहे हैं तो ड्रग्स लाइसेंस होगा। ड्रग्स होते हैं ना <coughs> वो वाले नहीं, वो ड्रग्स अलग, ड्रग्स है ना दवाइयों का, तो वो भी आपको साथ में फाइल करना पड़ता है। सो ये एक कंडीशन, तो दो कंडीशन है इसमें। तो बिजनेस कमेंस करने या बोरोइंग करने के पहले एक है डिक्लेरेशन फाइल करना है आपको 180 डेज के अंदर, एंड दूसरी कंडीशन है आपको रजिस्टर्ड ऑफिस का वेरिफिकेशन फाइल करना है। ये वेरिफिकेशन विद इन 30 डेज करना पड़ता है एज पर सेक्शन नंबर 12। सेक्शन 12 में बताया हुआ है, सेक्शन 12 सबसेक्शन 2 कि विद इन 30 डेज आपको रजिस्टर्ड ऑफिस का वेरिफिकेशन करना पड़ता है। याद है? रिवीजन है तो मैं ऐसा मान के चलता हूँ आपने थोड़ा तो पढ़ा होगा, और यहाँ तक के तो वैसे भी पढ़ा ही हुआ है। अब इसके आगे की जो पॉइंट्स है उसको अपन थोड़ा हल्के फुल्के डीप में जाके देखेंगे। इसके बाद तो यहाँ तक का जो था ये सब फाउंडेशन का है, इसमें कुछ भी नया नहीं है। ये फाउंडेशन में भी पढ़ा है आपने, फिर इंटर में भी फिर से पूरा पढ़ा है, ठीक है। अब इलेवेंथ तो हट चुका है, ओमिट हो गया है, ट्वेल्थ से चालू करेंगे। मैं आपको ये भी शेयर कर दूंगा नंबर ऑफ सेक्शंस की लिस्ट लाइन से, वैसे कोई काम का नहीं है, सेक्शन याद रखने के पीछे मत भागो, अभी तो ज़रूरत भी नहीं है और टाइम भी नहीं है, बट फिर भी अगर आपको लगता है तो मैं शेयर कर दूंगा। और बाकी आपके पास शॉर्ट नोट्स हैं, उससे भी हम रिवीजन कर सकते हैं। बट ड्यू टू, अ, बहुत ही कम टाइम है ना अपने पास, सिर्फ 6 घंटे मिले हैं अपने को, क्योंकि टाइम ही नहीं मिल रहा था। फिर नव-, रामनवमी आ गई, फिर उसके बाद नई बैचेस चालू हो रही है, तो अभी जितना टाइम बचा उसमें अपन ने दो-दो घंटे लेके, अ, कवर किया और 3 घंटे फिर टैक्स लिया जा रहा है। और इसमें भी वैसे मैं अगर आपको चाहिए तो यूट्यूब पे मेरे वीडियो है ही, अदर लॉस तो आप वहाँ से कर लेना, और कंपनी लॉ यहाँ पूरा कवर कर लूँगा मैं, सो जितना भी ज़रूरी है। और 100% तो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे अपन अब कम टाइम में कर रहे हैं, तो लेकिन जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो पूरे कवर होंगे, ठीक है। जैसे सेक्शन 12 ये इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 12 में क्या बताया हुआ है, तो सेक्शन 12 बोलता है आपको रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए, कितने दिनों के अंदर? तो थर्टी डेज के अंदर आपको रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए विद इन थर्टी डेज, और इसका वेरिफिकेशन भी फाइल करना चाहिए। इतना तो बताता ही है, साथ ही साथ चेंज ऑफ आरओ के बारे में भी बताता है, लिखने की जरूरत नहीं है, ये सब आपके पास लिखा हुआ है। चेंज ऑफ रजिस्टर्ड ऑफिस चार प्रकार से हो सकता है, जिसमें से तीन प्रकार कवर होते हैं सेक्शन ट्वेल्व में। पहला प्रकार है change of registered office from one city, from within same city. अगर सेम सिटी है, जैसे आप यहाँ पे ही रहते हैं, नागपुर में रजिस्टर्ड ऑफिस है, आपने रामनगर से रामदासपेठ में ले गए तो वो एक हो गया। दूसरा जिसमें सिटी तो चेंज हो रही है बट सेम आरओसी है, आरओसी सेम रहेगा एंड स्टेट भी सेम रहेगा, लेकिन सिटी बदल रही है, सिटी चेंज हो रही है, ये दूसरा केस है। यहाँ पे आपको बोर्ड रेजोल्यूशन से काम हो जाता है एज पर सेक्शन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व बताता है। यहाँ पे स्पेशल रेजोल्यूशन लगता है क्योंकि सिटी बदल रही है, आप सिटी लिमिट्स के बाहर जाते हैं तो स्पेशल रेजोल्यूशन सेक्शन ट्वेल्व में लिखा है। इसके अलावा जब आरओसी चेंज हो रहा है तब आपको एक्स्ट्रा रीजनल डायरेक्टर की अप्रूवल लगेगी। रीजनल डायरेक्टर के पास अप्रूवल के लिए Application करो, रीजनल डायरेक्टर आपको अप्रूवल अलाउ करेगा कि आप जा सकते हैं, और इसके लिए भी टाइम लिमिट दिया हुआ है विद इन सिक्सटी डेज उसने, इनफैक्ट विद इन थर्टी सिक्सटी थर्टी ऐसी तीन लिमिट आती हैं, थर्टी सिक्सटी, अगर डेज याद नहीं रहे तो वैसे तो ज़्यादातर जगह थर्टी डेज की लिमिट है, थर्टी डेज के अंदर उसको बता दो वगैरह, थर्टी डेज आपको हर जगह देखने को मिलेगा। और जहाँ याद नहीं रहे वहाँ नहीं लिखे, विद इन प्रिस्क्राइब डेज लिखे तो भी चलता है। वैसे सेक्शन याद नहीं है तो प्रिस्क्राइब्ड सेक्शन बोल दिए तो चलेगा। जैसे कई बार होता है आपको चीज़ें पता है बट सेक्शन नहीं पता, तो as per the prescribed section of companies act लिखे तो चलता है। और सेक्शन में मार्क्स मत गंवाना गलत लिख के, अगर याद है तो लिखो, नहीं तो मत लिखो, ठीक है। सो यहाँ पे रीजनल डायरेक्टर से आप अप्रूवल लेते हैं और रीजनल डायरेक्टर से अप्रूवल लेने के बाद आपको फाइल कर देना है। आ, हाँ, और स्पेशल रेजोल्यूशन भी रहेगा यहाँ क्योंकि सिटी लिमिट चेंज हो रही है, तो स्पेशल रेजोल्यूशन रीजनल डायरेक्टर की अप्रूवल एंड इसको फाइल कर देना है विद बोथ आरओसी, दोनों आरओसी के पास ये फाइलिंग होती है, ओल्ड आरओसी और न्यू आरओसी। फिर नया आरओसी आपको एक सर्टिफिकेट देता है नया, जिसमें सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, जिसमें न्यू ये रहेगी, न्यू डिटेल रहेगी, न्यू रजिस्ट्रार की साइन रहेगी, ठीक है। तो बाकी डिटेल चेंज नहीं हो रही, सिर्फ आरओ चेंज हो रहा है। सो, बाकी एमओए वगैरह यहाँ तक चेंज नहीं होता है। एमओए कहाँ चेंज होता है? लास्ट वाले में, जहाँ पे स्टेट चेंज हो रहा है, क्योंकि एमओए में सिर्फ स्टेट लिखा है तो यहाँ लगता है सेक्शन नंबर थर्टीन, बाकी सब जगह सेक्शन ट्वेल्व लगता है। ये सब सेक्शन ट्वेल्व में कवर होते हैं। सेक्शन थर्टीन में स्टेट चेंज होता है। स्टेट चेंज हो रहा है तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने वैसे ही रीजनल डायरेक्टर को डेलीगेट कर दिया है, बट यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट परमिशन देने के पहले क्रेडिटर्स को सुरक्षित करती है। तो क्रेडिटर्स को या तो उनको सिक्योर कर दो, या तो उनका प्रोविजन क्रिएट कर दो, या फिर उनका कंसेंट ले लो। तीनों में से एक चीज़ करो, उसके बाद परमिशन दी जाएगी कि आप स्टेट छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि स्टेट छोड़ रहे तो वहाँ सब चीज़ बदल जाती है, वहाँ कोर्ट वगैरह भी बदल जाता है, तो इसीलिए यहाँ पे आपको थोड़ी लंबी प्रोसेस रहेगी। ठीक है, तो ये सेक्शन 13 हो गया। सेक्शन 13 में और भी चीज़ें हैं। सो सेक्शन 13 में Alteration of Memorandum में तीन चीज़ें कवर होती हैं। पहला एक नेम क्लॉज, तो नेम अभी हम पढ़ने के हैं, फिर रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज जो अभी देखा हमने, क्योंकि 12 के साथ देखे इसलिए आरओ पहले बता दिया मैंने, और फिर ऑब्जेक्ट्स। नेम क्लॉज दो जगह चेंज हो सकता है, एक तो सेक्शन 13 में, दूसरा सेक्शन 16 में। सेक्शन 16 में कंपलसरीली चेंज करना पड़ता है आपको नाम, और सेक्शन 13 में जब आप अपने इच्छा से चेंज करना चाहते हैं। तो चेंज ऑफ नेम में अगर आप कंपलसरी चेंज में कवर होते हैं, जब आपका नाम किसी एग्जिस्टिंग कंपनी से मिलता जुलता है या किसी प्रोप्राइटर के ट्रेडमार्क से मिलता जुलता है, तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्ट करेगी आप नाम बदलो। दूसरा केस, जब आप खुद करना चाहते हैं सुओ मोटो, खुद से अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको स्पेशल रेजोल्यूशन लगेगा। यहाँ आपको ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से काम हो जाता है। सो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से आप फाइलिंग करोगे। यहाँ पे अगर प्रोप्राइटर का ट्रेडमार्क है उससे मिलता जुलता है आपका नाम, तो पहले प्रोप्राइटर अप्लाई करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, इसके लिए भी टाइम लिमिट है 3 इयर्स, 3 साल के अंदर ये, अ, अप्लाई करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कि भाई इन्होंने सेम नाम से कंपनी रजिस्टर किया जो नाम मेरा है, तो, अ, उसकी Application के बाद फिर कंपनी इसको चेंज करने बोलेगी। अब यहाँ पे अगेन amendment दिखेगा आपको। सो, वैसे अगर आपके पास अभी रिसेंट बुक है तो उसमें amendment Covered है। यहाँ पे जो सेक्शन 16 है ऑफ द कंपनीज एक्ट, इसमें amendment Act 2020 का है, तो आपकी अगर नई बुक है तो जो रिसेंट बैच वाले हैं उनके पास ये है ऑलरेडी, जो पुराने होंगे उनके लिए, अ, ये नोट करना है। जहाँ पे पहले period of 6 months, so in subsection 1 period of 6 months, इसके जगह the words period of 3 month shall be substituted. तो पहले वहाँ अलग-अलग टाइम लिमिट थी, अब सेम टाइम लिमिट है। जिन्होंने नया पढ़ा है उनको पता ही है। यहाँ दो चीज़ें हैं, एक अगर वो किसी एग्जिस्टिंग कंपनी से मिलता जुलता है तो, और दूसरा प्रोप्राइटर के ट्रेडमार्क से मिलता जुलता है तो। अगर एग्जिस्टिंग कंपनी है तो यहाँ पहले ही लिखा था ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन और 3 मंथ्स, बट यहाँ पे पहले लिखा था ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन एंड 6 मंथ्स, तो ये 6 मंथ्स के जगह अब 3 मंथ्स दिया हुआ है। सो नई बुक में ऑलरेडी वही है, तो आप लोगों के पास तो वही होगा, बट ऑनलाइन जो कोई पुरानी बुक लेके बैठे होंगे तो उन लोगों को ये चेंज करना पड़ेगा, बाकी नए लोगों के पास ये सेम है। ठीक है। सो 6 महीने के जगह आपको 3 महीना सब्सटीट्यूट करना है। तो ये वैसे है क्योंकि ये पुराना amendment है, तो आप लोगों की बैच में ये हो चुका है। ठीक है।
फिर एक, हाँ ये वाला एक पॉइंट एक्स्ट्रा का आपको देखने को मिलेगा सेम, अगर कंपनी ये नहीं करती है, ये पॉइंट आपको नहीं दिखेगा आपके बुक में, अगर कंपनी ने नहीं किया तो यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक पावर रखा है, सेंट्रल गवर्नमेंट खुद अलॉट कर देगी न्यू नेम। सो ये एक नया पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, सो जो आपके बुक में नहीं है। तो वहां पे ऐसा था कि आपको करना है लेकिन नहीं किया तो क्या, ये नहीं लिखा था, नहीं किया तो पेनल्टी जरूर थी, लेकिन नहीं किया तो नाम खुद बदल सकती है सरकार, ऐसा प्रावधान नहीं था। अब ये नया प्रावधान आपको देखने को मिलेगा जो एनफोर्स हुआ है लेट, इसीलिए आपके बुक में नहीं था। ये एक्चुअली, अ, सितंबर 21 से एनफोर्स हुआ है, बट आपके, अ, मॉड्यूल में नहीं था, ये कहीं भी बताया नहीं गया था, इसीलिए ये चीज़ आपको बाद में दिखेगी। तो यहाँ पे दिया है 21, अ, सितंबर 21 से एनफोर्स हो चुका है, बट ये चीज़ मॉड्यूल में अभी तक रिकमेंड नहीं किया था, तो अभी रिकमेंड किया इन्होंने आरटीपी के थ्रू। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखेगी कि central government directly new name allot कर सकती है। अगर कंपनी को हमने डायरेक्शन दिया नाम बदलो, बट वो फिर भी नहीं बदल रहे हैं ये दोनों केसेस में, तो वहां पे central government can allot new name, वो खुद से कर देगी, ठीक है। इसके बाद फिर वो फाइलिंग वगैरह सब करना पड़ेगा, बट अभी सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्टली नया नेम अलॉट कर देगी। एंड फिर registrar shall enter the new name in the register of companies in place of old name, और एक नया सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर अगर कंपनी चेंज करना चाहे तो वो ये नाम बदल ज़रूर सकती है। जैसे समझो कंपनी को सरकार ने एक नाम दे दिया, उसको लगता है नहीं मेरे को ये नाम भी नहीं चाहिए, तो वो बदल सकती है, वो चीज़ यहाँ दिया है। प्रोवाइडेड अगर इसके बाद भी उनको सब्सिक्वेंट चेंज करना है तो सेक्शन 13 के थ्रू वो नाम बदल सकते हैं, ठीक है। सो ऐसा है, ठीक है। बाकी ये दिया है वही चीज़ है, उसी को क्लैरिफाई किया है, ठीक है। ज़्यादा स्पीड तो नहीं होगी, अगर ऐसा कुछ लगे तो बताना। आपने पढ़े होंगे ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ, एकदम ब्लैंक होके तो नहीं बैठे होंगे आप, समझ रहा ना? ये पढ़ा हुआ है, सिर्फ ये थोड़ा सा चेंज जो है वो मैं बता रहा हूँ। तो सेक्शन 16 का बताया ये मैंने, ठीक है। तो इसमें एक नया चीज़ जो आपके बुक में नहीं है, तो ये न्यू क्या है कि central government can allot new name, और ये नया नाम जब सेंट्रल गवर्नमेंट अलॉट करेगी तो रजिस्ट्रार भी नोट करेगा and registrar will issue a new certificate, ठीक है। सो, अब क्योंकि amendment है तो शायद सेक्शन 16 इस बार पूछ लें, नहीं तो 13 तो आते ही रहता है, लगभग हर दूसरी एग्जाम में 13 दिखता है आपको। 13 में कुछ भी दिखता है, कभी नेम, कभी आरओ, कभी ऑब्जेक्ट। अब अगर 13 में नेम बदलना है तो यहाँ वैसे ही है सेम चीज़, आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है। एक एक्स्ट्रा चीज़ होती है, आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ता है, but approval will not be required अगर आपके नाम में सिर्फ प्राइवेट वर्ड ऐड या डिलीट होता है तो, तो वहाँ अप्रूवल की आवश्यकता नहीं होती।
ऑब्जेक्ट क्लॉज बदलते हैं तो अगेन सेम चीज़ है, आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना है, लेकिन साथ में यहाँ एग्जिट ऑप्शन मिलता है। जो डिसेंटिंग शेयर होल्डर्स हैं वो बोलते हैं कि नहीं नहीं हमको ऑब्जेक्ट नहीं बदलना, तो उनको उनका पैसा देके बाहर जा सकते हैं at such exit price as decided by SEBI's rules. SEBI के जो रूल्स हैं उस हिसाब से आप एग्जिट प्राइस निकालोगे और प्रमोटर्स और कंट्रोलिंग शेयर होल्डर्स उनको एग्जिट ऑप्शन दे देंगे। ठीक है, सो ये एक्स्ट्रा है। और एक न्यूज़पेपर पब्लिकेशन होता है। ऑल्टरेशन ऑफ आर्टिकल सेक्शन 14, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। 13 इंपॉर्टेंट है, 16 इंपॉर्टेंट है, 14 इंपॉर्टेंट है। सो 12, 13, 14, 16 सभी इंपॉर्टेंट है। 14 Articles बदलना है, इसमें खास तौर पे 18 के साथ मिलके पूछा जाता है। 18 बताता है Conversion of Company और 14 बताता है हाउ टू कन्वर्ट। तो कन्वर्जन कैसे होगा, प्राइवेट से पब्लिक या पब्लिक से प्राइवेट? तो ये कन्वर्जन होगा बाय ऑल्टरिंग द Articles, क्योंकि Articles में रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, तो आप वो Articles को बदल लो। Articles बदलने के लिए आपको स्पेशल रेजोल्यूशन की आवश्यकता रहेगी। ठीक है, और अगर एक कंपनी पब्लिक से प्राइवेट हो रही है, बड़ी कंपनी छोटी हो रही है, तो गवर्नमेंट की परमिशन एक्स्ट्रा लगती है। ठीक है, 2019 के पहले ट्रिब्यूनल की परमिशन थी, अब गवर्नमेंट की परमिशन है। फिर 15 कोई काम का नहीं है, Articles Memorandum में हर चेंज इनकॉर्पोरेट करो। 17 कोई खास काम का नहीं है, बट हाँ पूछ सकते हैं कभी, एमसीक्यू वगैरह में तो पूछ ही सकते हैं। हर मेंबर को अधिकार होता है कि उसको अगर चाहिए तो Memorandum और Articles उसको भेजा जाएगा। वो बोलता है मुझे भेजो, तो विद इन 7 डेज उसको भेजना पड़ेगा। ठीक है, तो members right to have the memorandum and articles. Section 19 important है। होल्डिंग सब्सिडरी जब आता है तो फाउंडेशन लेवल तक तो सिर्फ होल्डिंग सब्सिडरी आता था, यहाँ पे ये भी पूछा जाता है क्या सब्सिडरी अपने Holding Company में शेयर्स होल्ड कर सकती है, तो answer is no, general rule है नहीं कर सकती, बट इसके एक्सेप्शंस है, 3 केस में कर सकती है। जब वो पहले से होल्ड कर रही थी तब, तो सब्सिडरी बनने के पहले ही होल्ड कर रही थी तो इट इज़ अलाउड, उसको बेचने की आवश्यकता नहीं है। फिर अगर वो एज अ नॉमिनी कर रही है या एज अ ट्रस्टी कर रही है तो वो कर सकती है। फिर नॉमिनी और ट्रस्टी के केस में उसको वोटिंग राइट मिलेंगे, लेकिन जब वो खुद के नाम से होल्ड कर रही है तो वोटिंग राइट्स नहीं मिलते। ठीक है, तो इन पे क्वेश्चन आ सकता है, वोटिंग राइट पे भी पूछा जा सकता है। Service of Documents कोई खास काम का नहीं है, इसमें सिर्फ एक पॉइंट ध्यान रखना, अगर कोई मेंबर बोलता है कि मुझे इस मोड से ही भेजो और वो एजीएम में पैसा जमा कर देता है तो फिर उसको उस मोड से भेजना पड़ेगा। ठीक है, फिर Authentication, ये बिल्स ऑफ एक्सचेंज, ये सब कोई काम के नहीं। पब्लिक इशू, प्राइवेट प्लेसमेंट, ये भी कोई खास काम का नहीं है। यानी सेक्शन 23 सिर्फ काइंड्स ऑफ इशू बताता है, तो एक तो पब्लिक इशू हो सकता है या प्राइवेट प्लेसमेंट हो सकता है या फिर राइट या बोनस हो सकता है। ठीक है, 24 ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएँगे, बट ये कहीं जगह आ जाता है। जब जब कोई ऐसे रूल बनाना है जो लिस्टेड कंपनी के issue of securities, transfer of securities या नॉन पेमेंट ऑफ डिविडेंड से रिलेटेड है, तो it, it will be made by SEBI, तो सेबी बनाएगी। बाकी के जितने रूल्स हैं वो सब सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। ठीक है, सेक्शन 25 इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 25 बताता है अगर आप, अ, इश्यू करना चाहते हैं थ्रू एन इंटरमीडियरी, एक कंपनी है, कंपनी इश्यू करना चाहती है इंटरमीडियरी के थ्रू, तो इंटरमीडियरी को शेयर्स अलॉट कर देती है थ्रू अ कॉन्ट्रैक्ट, और फिर इंटरमीडियरी इसको पब्लिक को अलॉट करती है। इसको हम नाम देते हैं ऑफर फॉर सेल या बॉट आउट डील, जिसमें इंटरमीडियरी को हमने शेयर्स दिया और फिर वो इसको ऑफर कर देगी टू दी पब्लिक। तो यहाँ पे पहले कंपनी बच जाती थी for, uh, from issuing the prospectus, but अब ये जो ऑफर डॉक्यूमेंट है it will be deemed as prospectus, ये डीम्ड प्रॉस्पेक्टस कहलाता है। ठीक है, ये डीम्ड प्रॉस्पेक्टस में कंटेंट क्या-क्या होना चाहिए, जो सेक्शन 26 बताता है वो कंटेंट तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ ये कॉन्ट्रैक्ट को इंस्पेक्ट करने की एक जगह और एक टाइम बताया जाएगा, और कितना कंसीडरेशन लिया गया था कंपनी के द्वारा फ्रॉम दी इंटरमीडियरी, ये चीज इसमें लिखी होगी। ठीक है, इसको हम पब्लिक इशू मान लेते हैं और ये डॉक्यूमेंट को हम डीम्ड प्रॉस्पेक्टस मान लेते हैं। इसकी कंडीशन है अगर यहाँ पूरा पैसा नहीं मिला है, whole consideration is not received by the company at the time of contract, तो हम मान लेंगे पब्लिक इशू है। या फिर दूसरी कंडीशन, अगर 6 महीने के अंदर ये सिक्योरिटीज को पब्लिक को बेच दिया तो हम मान लेंगे पब्लिक इशू है। फिर intermediary will be deemed as an officer of the company, और कल चलकर अगर कुछ गड़बड़ होगी तो कंपनी तो लायबल है ही फॉर मिसस्टेटमेंट इन प्रॉस्पेक्टस, साथ ही साथ इंटरमीडियरी भी लायबल रहेगी। इंटरमीडियरी अगर एक इंडिविजुअल है तो वो साइन करेगा इस ऑफर डॉक्यूमेंट को। अगर इंटरमीडियरी ये एक कंपनी है तो इसके दो डायरेक्टर्स साइन करेंगे। अगर इंटरमीडियरी एक पार्टनरशिप फर्म है तो इस केस में मेजॉरिटी ऑफ पार्टनर्स साइन करेंगे इस ऑफर डॉक्यूमेंट को। ठीक है, सो ये पूरा बताया हुआ है सेक्शन नंबर 25 में। ठीक है, याद आ रहा है, पढ़ा हुआ है ये सब, ब्लैंक तो नहीं लग रहा? ठीक है, फिर 26 नंबर, इसमें कुछ ज़्यादा काम का नहीं है, एक सेक्शन एक पार्ट सिर्फ इसका काम का होता है। कुछ चीज़ें हल्की फुल्की आपको पता रहनी चाहिए, बाकी एकदम रटी रहें ज़रूरी नहीं। जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि, अ, जब प्रॉस्पेक्टस इशू होता है तो उसके पहले इसको रजिस्ट्रार के पास जमा करना पड़ता है एक कॉपी फाइलिंग के लिए, उसके बाद फिर इशू किया जाता है और इसकी वैलिडिटी होती है विद इन 90 डेज, तो 90 दिन के अंदर ये इशू होगा फिर। सो ये चीज़। और दूसरी चीज़ इसमें जो इंपॉर्टेंट है जो याद रखना है, एक्सपर्ट। क्या एक्सपर्ट का स्टेटमेंट आप इंक्लूड कर सकते हैं? तो आंसर इज यस। कई बार एक्सपर्ट होता है, वो एक्सपर्ट से हम कुछ डिटेल्स निकालते हैं और वो डिटेल हम प्रॉस्पेक्टस में लिखना चाहते हैं, तो क्या हम लिख सकते हैं? तो आंसर इज यस, लेकिन उसकी कंडीशन है expert should be unconnected वो हमसे जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए, unconnected with the formation, management, promotion of the company. फिर ही शुड बी एक्सपर्ट, वो तो है ही, एक्सपर्ट होना चाहिए पहली चीज। दूसरा अनकनेक्टेड होना चाहिए। तीसरा he has given the consent, consent दिया है। He has not withdrawn the consent, withdraw नहीं करना है उसने कंसेंट, कंसेंट दिया और वापस नहीं लिया। जब तक कि हमने रजिस्ट्रार के पास जमा किया तब तक कंसेंट होना चाहिए, फाइलिंग किया तब तक कंसेंट होना चाहिए। एंड ये चीज लिखना पड़ेगा प्रॉस्पेक्टस में that he has given the consent and he has not withdrawn it, ठीक है। तो एक और इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान रखना है, सेक्शन 26 के एक्सपर्ट वाले पॉइंट, चार पॉइंट आपके बुक में दिए ही हुए हैं, डब्बे में दिया हुआ है, डब्बा बना है वो डब्बे में चार पॉइंट लिखे हुए हैं, ठीक है। फिर variation in terms of prospectus generally नहीं पूछा जाता बिकॉज ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा सेक्शन नंबर 13 है। सेक्शन 13 में चेंज ऑफ ऑब्जेक्ट्स की जो प्रोसेस है वो सेम प्रोसेस लगती है सेक्शन 27 में, जब आप प्रॉस्पेक्टस के ऑब्जेक्ट्स या कोई टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बदलना चाहते हैं, आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा और आपको एग्जिट ऑप्शन के साथ साथ पेपर पब्लिकेशन भी करना पड़ता है, ठीक है। 28 कोई खास काम का नहीं है, 25 से मिलता जुलता है। 25 में हम इंटरमीडियरी के थ्रू पब्लिक को इशू करते हैं, यहाँ पे हम मेंबर्स के थ्रू, कोई certain members of the company है उनको बोलते हैं, उनको शेयर्स देंगे और वो फिर पब्लिक को इशू कर देंगे, ठीक है। सो वो डॉक्यूमेंट को भी हम प्रॉस्पेक्टस मानेंगे जिससे मेंबर्स को, ने पब्लिक को इशू किया। 29 कुछ खास काम का नहीं है, अमेंडमेंट बहुत सारे हैं, भर भर के हैं, उसमें आपके बुक में देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें दी हुई है कि आपको कब कब इसको डीमैट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो सिंपल अगर एक लैंग्वेज में वो पूरे पॉइंट्स को समअप करें तो पब्लिक कंपनी अगर पब्लिक इशू कर रही है तो डीमैट में ही होना चाहिए। दूसरी चीज़, पब्लिक कंपनी अगर कुछ भी कर रही है, वो कल, कल चलकर बायबैक करेगी, राइट इशू करेगी, बोनस करेगी, कुछ भी करेगी, ट्रांसफर करना है किसी को, तो हमेशा ये डीमैट में ही होंगे अब, ठीक है। तो अब पब्लिक कंपनी के शेयर्स को कुछ भी करना है, आपको ट्रांसफर भी करना है तो डीमैट में होना कंपलसरी है। प्रमोटर्स की भी सब होल्डिंग डीमैट में होना चाहिए एंड जो बेच रहा है, जिसको बोनस मिल रहा है, बायबैक हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, सब डीमैट में होना चाहिए। तो पब्लिक कंपनी के शेयर सब डीमैट में ही रहेंगे, कुछ भी करना है तो। हाँ, घर पे पड़े हैं पुराने कोई शेयर्स फिजिकल फॉर्म में, तो वो डीमैट में नहीं करोगे तो चलेगा, बट बेचना है तो you can not sell it physically, आपको डीमैट करना पड़ेगा फिर ही बेच सकते हो, ठीक है। सो ये है कि पब्लिक ऑफर ये तो डीमैट में होना ही चाहिए, प्लस अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी भी है तो उनके भी शेयर्स अगर आप कुछ भी करना चाहते हो तो ये डीमैट में होना चाहिए। तो अब इनको भी कवर कर लिया। आने वाले समय में प्राइवेट कंपनीज भी डीमैट में कवर होने वाली है, ऐसा चल रहा है। सो आने वाले समय में सभी शेयर्स फिर डीमैट में रहेंगे, ठीक है।
फिर एडवर्टाइजमेंट ऑफ प्रॉस्पेक्टस कोई खास काम का नहीं है, इसमें दिया है कि आप कभी एडवर्टाइजमेंट ऑफ प्रॉस्पेक्टस अगर इशू करते हैं तो उसमें क्या-क्या चीज़ होनी चाहिए, तो उसमें कंटेंट्स ऑफ Memorandum होना चाहिए, वही चीज़ें रहती है, नेम, ऑब्जेक्ट वगैरह वो सब चीज़ें जो है वैसा का वैसा रहेगा। 31 इंपॉर्टेंट है। 31 तब यूज़ होता है जब आप एक साल में एक से ज़्यादा बार इशू करना चाहते हैं। तो आप जब पहला इशू होगा, फर्स्ट इशू के पहले आप एक प्रॉस्पेक्टस इशू कर सकते हैं जिसको हम बोलेंगे शेल्फ प्रॉस्पेक्टस। शेल्फ प्रॉस्पेक्टस है नॉर्मल ही, लेकिन इसमें एक वैलिडिटी होती है। वैलिडिटी पीरियड आप 1 ईयर तक मैक्सिमम रख सकते हैं, इससे कम भी रख सकते हैं, 1 ईयर मैक्सिमम है। फिर आप जब नेक्स्ट इशू करोगे, सेकेंड इशू, तो इसमें आपको फिर से प्रॉस्पेक्टस नहीं लगेगा, यहाँ पे इंफॉर्मेशन Memorandum नाम का एक डॉक्यूमेंट आपको इशू करना पड़ेगा। इंफॉर्मेशन Memorandum में क्या-क्या रहेगा, तो यहाँ से यहाँ तक की जो चेंजेस हैं, चेंजेस इन फाइनेंशियल पोजीशन, कोई चार्ज क्रिएट किया है, चार्जेस क्रिएटेड, तो ये चीज़ and such other details as may be prescribed, ये आपको बताना पड़ेगा। फिर इसके बाद आप जब थर्ड इशू करोगे तो थर्ड इशू के टाइम फिर से इंफॉर्मेशन Memorandum इशू होगा और यहाँ से यहाँ तक की यही चेंजेस वगैरह आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर किसी व्यक्ति ने आपको at this point of time, first issue के टाइम पे ही आपको कुछ पैसा दे के रखा था कि आगे आप जब इशू करोगे तो मैं फिर से सिक्योरिटीज लूंगा, तो उसको ये पर्सनली बताना है क्या-क्या चेंजेस हुए and he should be given an exit option. उसको अगर चाहिए कि नहीं मैं अब पैसा निवेश नहीं करना चाहता हूं, मेरा पैसा वापस कर दो, तो he should be given an exit option. ठीक है, सो ये है सो शेल्फ प्रॉस्पेक्टस। फिर रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस अगेन आ सकता है क्वेश्चन। रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस आजकल जितने भी इशू होते हैं सब रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस से ही होते हैं। ये एक ऐसा प्रॉस्पेक्टस होता है जो तब इशू किया जाता है जब हमको अपने सिक्योरिटीज की डिमांड नहीं पता है या फिर हमको अपने सिक्योरिटीज के प्राइस नहीं पता है, तो प्राइस क्वांटिटी ये नहीं पता है, तो हम क्या करते हैं, before the opening of the subscription list, इसके 3 दिन पहले, एटलीस्ट 3 डेज पहले, यहाँ पे कहीं हम रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस इशू करते हैं जिसमें हर चीज रहेगी, सिर्फ इसमें प्राइस नहीं रहेगा या फिर क्वांटिटी नहीं रहेगी या फिर दोनों भी नहीं रहेगा। सो, ये इशू करते हैं। इसके बाद बिड्स ओपन होते हैं, यहाँ से यहाँ तक के समझो बोली लगेगी, यहाँ क्लोज हुआ, यहाँ पे जब बोली लगती है लोग बताते हैं हम इतने शेयर्स इतने रुपए में खरीदने को तैयार हैं, इसके बेसिस पे बाद में इवैल्यूएट करके एक फाइनल प्रॉस्पेक्टस इशू किया जाता है जो कि, अ, अ, आरओसी के पास फाइल होता है। सो, जब हमको प्राइस और क्वांटिटी नहीं पता है तब रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस इशू होता है। आपको याद होगा इसकी कहानी भी बताया था मैंने, मछली वगैरह रहती है, वो मछली की कहानी थी पूरी, सो उसके कारण रेड हेरिंग वर्ड यूज किया था, याद है कि भूल गए? सो रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस ये तब इशू होता है जब हमको पहली बार इशू करना है आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, क्योंकि सब्सिक्वेंट ऑफरिंग में तो हमको पता है हमारे क्या प्राइस हैं, लेकिन पहले बार जब इशू कर रहे हैं तो इसी को हम एक नाम और देते हैं बुक बिल्डिंग इशू, क्योंकि हमको इससे पता लगेगा कितना प्रीमियम चार्ज करना है, कितने रुपए में इशू करना, कितनी सिक्योरिटीज इशू करना। बट यहाँ पे कई बार हम लोग प्राइस बैंड दे देते हैं, इसमें एक मिनिमम प्राइस दे देंगे, मान लो आठ सौ रुपये से लेके हम आठ सौ नब्बे रुपये तक के सिक्योरिटीज इशू करेंगे, तो ये एक प्राइस बैंड दे देते हैं जिसमें एक फ्लोर प्राइस और एक कैप प्राइस होता है, ठीक है। सो कभी कुछ भी नहीं देते, कई बार प्राइस बैंड दे देते हैं, तो इसको रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस बोलते हैं, ठीक है। फिर ये भी इंपॉर्टेंट है, ये actually issue of application form for securities, ये वैसे लगता है along with abridged prospectus. Abridged prospectus की डेफिनेशन है सेक्शन टू क्लॉज वन में, it is a memorandum containing such salient features of prospectus as specified by SEBI. SEBI जो बोल रही है उतनी चीजें आपको इसमें लिखना पड़ता है, क्योंकि प्रॉस्पेक्टस इशू करना बहुत मुश्किल होता था, बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट होता है, इसीलिए एक शॉर्ट फॉर्म निकला है। एब्रिज का मतलब ये है short form of the prospectus, तो ये शॉर्ट रहता है। बट साथ ही साथ सेक्शन थर्टी थ्री बोलता है कि जब जब आप कोई Application इशू करोगे, Application के साथ एब्रिज प्रॉस्पेक्टस की कॉपी आपको देना ही पड़ेगा। सो हर application form, every application form for security shall be accompanied by an abridged prospectus, ये चीज इसमें लिखी हुई है। फिर एब्रिज प्रॉस्पेक्टस तब नहीं लगेगा व्हेन, ये नहीं लगेगा जब there is an underwriting agreement, एक अंडरराइटर के साथ आप एग्रीमेंट कर रहे हैं कि हम तुमको इतने शेयर्स देंगे, तो ये भी एक प्रकार का ऑफर हो गया। लेकिन यहाँ पे फिर अंडरराइटिंग के केस में एब्रिज प्रॉस्पेक्टस की आवश्यकता नहीं है। And when securities are not offered to public, तो जब पब्लिक को सिक्योरिटीज नहीं दे रहे तो एवरेज प्रॉस्पेक्टस की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जहां जहां प्रॉस्पेक्टस नहीं लगता वहां एवरेज प्रॉस्पेक्टस भी नहीं लगेगा। फिर अगर कोई व्यक्ति बोलता है कि नहीं मुझे तो पूरे ही प्रॉस्पेक्टस देखना है, तो कंपनी की जिम्मेदारी है, company should send him the full prospectus before the closing of subscription. So subscription open है, इस पीरियड में मैं बोलूंगा मुझे पूरा प्रॉस्पेक्टस दो तो देना पड़ेगा। सब्सक्रिप्शन क्लोज हो गया, इसके बाद मैं नहीं बोल सकता प्रॉस्पेक्टस दो, क्योंकि बंद हो गया तो अब क्या करूंगा मैं। सो, इसके पहले तक ठीक है, इसके बाद मेरे कोई काम का नहीं, ठीक है। फिर अगर कंपनी इसको कॉन्ट्रावीन करती है तो पेनल्टी है, पेनल्टी है पचास हजार रुपए फॉर ईच डिफॉल्ट। ये दोनों डिफॉल्ट में कवर होती है, किसी ने प्रॉस्पेक्टस मांगा और आपने नहीं दिया तब भी सेम पेनल्टी, अगर आपने application form without abridged prospectus भेज दिया तो भी सेम पेनल्टी, ठीक है। सो ऐसा है।
फिर क्रिमिनल लायबिलिटी कोई खास काम की नहीं है फॉर मिसस्टेटमेंट इन प्रॉस्पेक्टस। 35 इंपॉर्टेंट है, civil liability for misstatement in prospectus. तो अगर प्रॉस्पेक्टस में कुछ गड़बड़ है और किसी व्यक्ति ने सब्सक्राइब किया है securities on the basis of prospectus which has misstatement, so prospectus के आधार पे किसी ने उसको सब्सक्राइब किया है, सो उस व्यक्ति को कॉम्पेंसेट करने की जिम्मेदारी रहेगी प्रमोटर की, डायरेक्टर की, जो डायरेक्टर बनने वाला था आगे चल के, प्रपोज डायरेक्टर उसकी, एक्सपर्ट की, and any other person who has authorise the issue. तो ये सबकी जिम्मेदारी होती है। तो सेक्शन 35 के कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपको जो ध्यान रखने के हैं, पहला वर्ड है he should be an original allottee. Original allottee होना चाहिए। दैट मीन्स कंपनी ने प्रॉस्पेक्टस इशू किया और इस व्यक्ति ने प्रॉस्पेक्टस के आधार पे अलॉटमेंट अप्लाई किया, Application किया और इसको अलॉट हुए। बाद में पता लगा इसमें मिसस्टेटमेंट था, तो ये व्यक्ति क्लेम कर सकता है from the company, from the promoter, from director, या जो डायरेक्टर बनने को तैयार था, propose director, expert and other person जिसने प्रॉस्पेक्टस पे साइन किया। ये सब लोग जिम्मेदार हैं टू कॉम्पेंसेट दिस पर्सन। पर अगर इसने ये बेच दिया होता प्रॉफिट में और इसका कोई लॉस ही नहीं हुआ तो फिर ये क्लेम नहीं कर सकता। साथ ही साथ समझो इस व्यक्ति ने खरीदा शेयर मार्केट से, इसने बाजार से खरीदा, तो he is not the original allottee, so ये व्यक्ति भी क्लेम नहीं कर सकता from the company, he can not claim. ठीक है, तो क्लेम करने के दो कंडीशन ध्यान रखना। क्लेम करने के लिए पहली चीज, उसने यहां से कंपनी से शेयर्स लेना चाहिए, अगर शेयर मार्केट से लेगा तो वो क्लेम नहीं कर सकता, ये पहली कंडीशन। और दूसरी कंडीशन, इसका लॉस होना चाहिए। अगर उसका लॉस ही नहीं हुआ, इसने प्रॉफिट में बेचा है, तो अगेन ही कैन नॉट क्लेम। ठीक है, तो दो कंडीशन है उसमें। वहां लिखा है and who has suffered loss, तो दो चीजें, a person who has subscribed for the securities on the basis of prospectus which contains misstatement. So misstatement था और उसने उस प्रॉस्पेक्टस के बेसिस पे खरीदा है, तो he can claim from the, from these persons. ये छह लोगों से क्लेम कर सकता है कंपनी, और ये पांच लोगों से। ठीक है, फिर इसी में आगे सबसेक्शन 2 इम्यूनिटी देता है, बचाता है। वो बोलता है कि अगर किसी डायरेक्टर ने साइन किया ही नहीं प्रॉस्पेक्टस पे और उसके साइन के बिना ही प्रॉस्पेक्टस इश्यू हुआ था, और जब उसको पता लगा कि it was without his consent, तो he has given a public notice, तो वो बच सकता है। ये पहला केस। दूसरा केस, किसी ने बोला था मैं डायरेक्टर बनने को तैयार हूं, बट जब प्रॉस्पेक्टस इशू हुआ उसके पहले इसने अपनी कंसेंट विड्रॉ कर लिया था कि मैं अब डायरेक्टर नहीं बनना चाहता, वो बच सकता है, दूसरा केस। तीसरा केस, एक्सपर्ट की स्टेटमेंट में गड़बड़ निकली, और बाकी लोगों ने वैसा का वैसा एक्सपर्ट का स्टेटमेंट इसमें छा, छाप दिया था, तो वैसा का वैसा या तो उसका एक्सट्रैक्ट छापा या पूरी रिपोर्ट छाप दिया, तो इसकी रिपोर्ट में गड़बड़ है, तो ये लोग फिर लायबल नहीं रहेंगे, सिर्फ एक्सपर्ट लायबल रहेगा। लेकिन इसकी कंडीशन अगेन वो वाली कंडीशंस याद रखना है आपको कि जब आपने उसका एक्सपर्ट का स्टेटमेंट इंक्लूड किया तो ये अनकनेक्टेड होना चाहिए, उसने कंसेंट दिया है, विड्रॉ नहीं किया है, और ये चीज़ लिखी होना चाहिए इन दी प्रॉस्पेक्टस। अगर ये कंडीशंस फॉलो करके आपने एक्सपर्ट का स्टेटमेंट इंक्लूड किया था और फिर गलती निकलती है तो फिर सिर्फ एक्सपर्ट जिम्मेदार है, बाकी लोग जिम्मेदार नहीं। ठीक है। फिर छत्तीस, छत्तीस पे ऐसे क्वेश्चंस देखे नहीं गए हैं, बट इसमें ये बताया है जब मैं किसी को झूठी फोरकास्ट करता हूँ, फ्रॉड फोरकास्ट करता हूँ, मुझे पता है कंपनी का फ्यूचर खराब है, बट फिर भी मैं किसी को शेयर्स खरीदवा देता हूँ या शेयर्स बिकवा देता हूँ जिससे उसका नुकसान होता है और किसी और का फायदा होता है, तो ऐसे केसेस में मेरे ऊपर लगेगा 447। तो यहाँ 447 अप्लाई होता है, वैसे ही यहाँ भी 447 सीधा सीधा अप्लाई होता है। ठीक है। सो फ्रॉडलेंटली इंड्यूस किया जब मैंने किसी को इन्वेस्ट करने के लिए। इसमें लास्ट वाला जो सी वाला पॉइंट है उसमें ये भी कवर होता है कि अगर मैं किसी को लोन दिलवा के दे रहा हूँ, बैंक से लोन दिला के दे रहा हूँ एक कंपनी को, तो भी मैं इसमें फंस सकता हूँ। तो इसमें इवन सीए फंस सकता है। सो वो लास्ट वाला थर्ड पॉइंट में लिखा हुआ है, तीन पॉइंट है उसमें, थर्ड पॉइंट में वो लिखा हुआ है। ठीक है। 37 ये क्लास एक्शन है, क्लास एक्शन सूट, ये कोई खास काम का नहीं है। दैट मीन्स इंडिविजुअली एक्शन लो जरूरी नहीं, आप मिल के भी एक्शन ले सकते हो। समझो, अ, 10-12 लोग हैं, वो लोग मिल के एक्शन लेना चाहते हैं तो वो लोग मिल के भी एक्शन ले सकते हैं अगेंस्ट एनी पर्सन। इसमें 35, 36, 38 तीनों की एक्शन लेने के लिए, इवन 34 इनके एक्शन लेने के लिए क्लास एक्शन इज परमिटेड। फिर 38 क्या बोलता है? 38 बोलता है जब मैं परसोनेट करता हूँ, परसोनेट करना यानी मैं रूप बदल रहा हूँ या मैं जानबूझ के ऐसा बन रहा हूँ कि मैं जो नहीं हूँ वो दिखा रहा हूँ, या फिर मैं जानबूझ के मल्टीपल एप्लीकेशंस कर रहा हूँ 3-4 नाम से। सो ऐसे केस में तो परसोनेट करने का मतलब होता है रूप बदलना। तो रूप बदलते हैं ना, आप देखते हैं वो रावण ने रूप बदला था और सीता हरण किया था, फिर मारीच था और भी बहुत सारे लोग थे, वो राक्षस लोग बदलते हैं। सो, मेरे को एक समझता नहीं, लेकिन उन लोग जब रूप बदल सकते तो ऐसे काले पीले मुंह लेके क्यों घूमते हो, अच्छे रूप में घूमना चाहिए ना। तो उनको देखो आप मूवीज में बताते या सीरियल में बताते तो एकदम रावण डरावना दिखेगा। जब वो अच्छा बन सकता है तो काय को डरावने घूमना, अच्छे बन के घूमना चाहिए। कुछ भी उनको उतना अकल नहीं होती होगी, या तो हो सकता है। सो, ठीक है।
हाँ, तो पर्सोनेट करना है ना रूप बदलना। तो यहाँ पे 38 में मैं रूप बदल बदल के आ रहा हूँ। मैंने एक Application कर दिया शशांक शर्मा नाम से, एक Application कर दिया शशांक एस शर्मा नाम से, एक Application कर दिया शशि एस शर्मा, ऐसे अलग-अलग नाम से Application कर रहा हूँ, मल्टीपल एप्लीकेशंस। या मैं किसी को उकसा रहा हूँ, हु मेक्स और अबेट्स, दोनों वर्ड यूज किया उसमें, या तो मैं खुद कर रहा हूं या किसी को उकसा रहा हूं कि भाई ऐसा कर ऐसा कर, ताकि उसको ज्यादा सिक्योरिटीज मिल जाए। सो, ऐसे cases में मेरे ऊपर भी 447 अप्लाई होगा, ठीक है। और 447 ये लिखना जरूरी है प्रॉस्पेक्टस में कि अगर कोई व्यक्ति ये करेगा मल्टीपल एप्लीकेशंस वगैरह तो उसको 447 लगेगा, ये चीज लिखना भी जरूरी है, ठीक है। फिर 39, 39 काफी डीप है। 39 में 39 और 40 साथ में पढ़े हैं हमने। 40 में बताया है स्टॉक एक्सचेंजेस में डील करना चाहिए सिक्योरिटीज, बट ये दोनों को जब साथ में देखते हैं हम, सो 39 क्या बोलता है कि आपने समझो प्रॉस्पेक्टस इशू कर लिया, इसको समय की रेखा के बदले ऐसे ही देखते हैं। समझो Company है, Company ने प्रॉस्पेक्टस इशू किया, तो ये जो लोग हैं पब्लिक, पब्लिक अप्लाई करेगी। पब्लिक जब अप्लाई करती है तो इन लोग दो चीज ध्यान रखेंगे, एक तो सब्सक्रिप्शन कितना आना चाहिए, minimum subscription plus minimum application money. Minimum subscription है 90%। हम 1 लाख सिक्योरिटीज बेचने को निकले थे, कम से कम 90,000 सिक्योरिटीज बिकना चाहिए। फिर minimum application money company law के हिसाब से 5% ऑफ फेस वैल्यू है, लेकिन such other percent as specified by SEBI ये दिया है और ये अब रिलेवेंट नहीं है, इसके जगह 25% ऑफ इशू प्राइस ये हमारे लिए काम की है, ठीक है। तो अगर हम 10 रुपए की सिक्योरिटीज 100 रुपए में इशू कर रहे हैं तो कम से कम 25 रुपए एक बार में मंगाना पड़ेगा at the time of application, ठीक है। फिर इसके बाद अलॉटमेंट हो जाना चाहिए। अलॉटमेंट कितने दिन के अंदर हो जाना चाहिए? हम पढ़ रहे हैं सेक्शन नंबर 39 रेड विथ 40, सो 42 नहीं पढ़ रहे हैं। अगर 39 और 40 की बात करें तो अलॉटमेंट होना चाहिए विद इन 30 डेज, 30 डेज के अंदर होना चाहिए। 30 डेज में अलॉटमेंट नहीं हुआ तो नेक्स्ट 15 डेज में पैसा रिफंड हो जाना चाहिए। रिफंड नहीं हुआ तो इसके बाद 15% का ब्याज लग जाएगा ऑन द डायरेक्टर्स, तो डायरेक्टर्स भी लायबल रहेंगे यहाँ, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि कुछ चीजें 39 में दी है, कुछ 40 में दी है, वैसे दोनों साथ में बढ़ते हैं। जैसे कि ये जो पैसा आया, ये पैसे को आपको एक सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है, एक बैंक अकाउंट खोलना पड़ेगा, उसमें ये पैसा जमा करना है। इसको दो ही चीजों के लिए यूज किया जा सकता है, या तो अलॉटमेंट के अगेंस्ट एडजस्ट कर दो और रिफंड कर दो।
जब भी आपने अलॉटमेंट किया आपको 30 डेज के अंदर एक रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट फाइल करना पड़ता है with the SEBI, sorry ROC, ROC के पास, ठीक है। सो ऐसा है। सो ये वाला जो पार्ट है, ये पार्ट लिखा हुआ है इन 40, तो कुछ पार्ट 40 का है, कुछ 39 का है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप सेक्शन वाइज नहीं भी पढ़ते हैं तो, अ, चल जाएगा, ठीक है। फिर जीडीआर है, जीडीआर का टॉपिक काफ़ी टाइम से हटा देते थे एग्जाम से, आपके एग्जाम में है एप्लीकेबल, आपके इससे नहीं हटाया, कोई नोटिफिकेशन नहीं आया अभी तक के, नहीं तो हर एग्जाम के कुछ टाइम पहले आता था कि ये वाला टॉपिक आपको नहीं लगेगा, उसमें जीडीआर एक पॉइंट लिखा होता था। अब जीडीआर के टॉपिक को हटाया नहीं, दैट मीन्स आपके एग्जाम में आने के चांसेस और बढ़ जाते हैं, क्योंकि कई बार से लगभग पिछले 4 या 5 एग्जाम से हटा दे रहे थे जीडीआर के टॉपिक को, तो अभी बहुत टाइम बाद ये इंक्लूड हुआ है और शायद पूछ ले आपको। तो जीडीआर पता होगा वैसे आपको, पता है कि भूल गए? चलो बता देता हूँ, हाँ डीप में चले जाते हैं। सो जीडीआर में क्या होता है, एक कंपनी है भारत की, ये भारत है, यहाँ पे एक कंपनी है समझो इन्फोसिस, ये सिक्योरिटीज इशू करना चाहती है बाहर, तो ये अपनी सिक्योरिटीज सबसे पहले देगी डिपॉजिटरी को। फिर यहाँ पे दो प्रकार से इशू हो सकता है, एक या तो न्यू सिक्योरिटीज दे दे ये, ये एक चीज, या फिर ये स्पॉन्सर्ड भी हो सकती है, कोई एग्जिस्टिंग मेंबर है, ये मेंबर से उसके शेयर्स ले लिए और ये शेयर्स हमने इधर दे दिया, तो एग्जिस्टिंग भी हो सकता है, ठीक है। सो दोनों प्रकार से हो सकता है। ये डिपॉजिटरी के पास रखे, इसके बाद और ये इसकी बहुत सारी स्कीम्स हैं, वो आपको फॉलो करना पड़ता है, आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट में कुछ स्कीम बताई हुई है जीडीआर कैसे इशू होते हैं, वो स्कीम आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको कोर्स में नहीं है, वो आपको फाइनल लेवल पे देखने को मिलेगी। अभी फिलहाल आपको सिर्फ जितनी प्रोसेस ऊपर ऊपर है उतनी ध्यान रखना है। फिर इसके बाद कंपनी पूरी फॉर्मेलिटी निपटा, अ, निभाएगी कि आरबीआई के रूल्स होते हैं वो आपको फॉलो करना है, फिर, अ, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के रूल्स होते हैं वो फॉलो करना है, सब कंप्लायंस होना चाहिए। इसके अलावा कंपनीज एक्ट के रूल्स फॉलो होना चाहिए। सब होने के बाद आप जहाँ पे सिक्योरिटीज इशू करना चाहते हैं, मान लो यूएस है, यूएस में सिक्योरिटीज इशू करना चाहते हैं, तो यहाँ की डिपॉजिटरी के साथ भी आपको एक कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। आप यहाँ पे पूरी फॉर्मेलिटी पूरी होने के बाद एक सीए या मर्चेंट बैंकर या सीएस सीडब्ल्यूए से एक सर्टिफिकेट लेते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लायंस, कि हर चीज़ कंप्लाई हो चुकी है, जो भी फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट बोलता है, जो भी कंपनी लॉ बोलता है, सब कंप्लाई हो गया, और इसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपनी मीटिंग में अप्रूव करते हैं। इसके बाद यहाँ की डिपॉजिटरी से सिक्योरिटीज यहाँ पे भेजी जाती है, इसको हम बोलते हैं अंडरलाइंग शेयर्स।
ये शेयर्स यहाँ पे भेज दिए। अब डिपॉजिटरी क्या करती है, फॉरेन डिपॉजिटरी यहाँ पे सिक्योरिटी क्रिएट करती है, तो जीडीआर यहाँ पे क्रिएट हो रहे हैं। यहाँ जो फॉरेनर्स लोग हैं, ये फॉरेनर लोगों को हम जीडीआर इशू करते हैं और इनसे पैसा लेते हैं। पैसा रहेगा in the foreign currency, dollars वगैरह में, ठीक है। फिर ये पैसा जमा किया जाता है एक बैंक में। ये बैंक ऐसा होना चाहिए जिसकी एक शाखा भारत में है, या तो it should be a foreign bank having a branch office in India, या फिर it should be an Indian bank having a branch office in that foreign country. और अगर फॉरेन बैंक है तो उससे एक एग्रीमेंट होना चाहिए कि अगर हम डिटेल मांगेंगे आपसे तो आपको सब डिटेल देना पड़ेगा किस किस के अकाउंट से पैसा आया, ठीक है। क्योंकि कई जगह पे ऐसे बैंक्स होते हैं जो डिटेल नहीं देते, तो स्विस बैंक है तो वो डिटेल्स नहीं देता, तो ऐसा बैंक नहीं चलेगा जिससे आप डिटेल नहीं ले सकते। तो अगर कल चलकर सरकार डिटेल मांगेगी तो मिलना चाहिए, ठीक है। सो ये बताया हुआ है। फिर इसके बाद, अ, ये अंडरलाइंग शेयर्स के अगेंस्ट में जीडीआर इशू किया जाता है। जीडीआर से जो पैसा आया ये अगर कंपनी को यूज करना है तो कंपनी यूज कर लेगी, और अगर स्पॉन्सर्ड इशू था तो ये पैसा इसके अकाउंट में जमा किया जाएगा, इसको दे दिया जाएगा जिसके शेयर्स लिए गए थे, ठीक है। सो ये दो प्रकार से किया जा सकता है, आइदर फ्रेश सिक्योरिटीज या फिर एग्जिस्टिंग सिक्योरिटीज। जब तक के जीडीआर कन्वर्ट नहीं होते इनटू शेयर्स, इसमें ऑप्शन होता है as per the scheme GDR को कन्वर्ट करने का अधिकार होता है टू द फॉरेनर। जब तक कन्वर्ट नहीं होते तो कहाँ रखें शेयर्स? डिपॉजिटरी के पास। तो इस पे वोटिंग राइट्स डिपॉजिटरी ये एक्सरसाइज करेगी। जब ये कन्वर्ट हो जाएंगे इनटू शेयर्स तो फिर फॉरेनर को अधिकार मिल जाएगा, वो फिर वोटिंग राइट एक्सरसाइज कर सकता है। बाहर में यहाँ पे हमारे यहाँ के कोई रूल्स नहीं लगेंगे। यहाँ पे जो इशू है ये पब्लिक इशू भी नहीं माना जाएगा। वहां जो चलता है वहां पब्लिक इशू चलता है, प्राइवेट प्लेसमेंट चलता है, वो लगेगा। हमारे यहाँ भारत के लिए, भारत के हिसाब से पब्लिक इशू नहीं माना जाएगा। यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट से इशू हो रहा है it will not be deemed as prospectus, इसको प्रॉस्पेक्टस भी हम नहीं मानेंगे, ठीक है। अगर ये नहीं लिखा होता तो वो डॉक्यूमेंट जिससे पब्लिक को इशू हो रहा है वो प्रॉस्पेक्टस बन गया होता, लेकिन ये स्पेसिफिकली एग्जेम्प्ट किया गया है that this document will not be, uh, called as prospectus, तो इसको हम प्रॉस्पेक्टस नहीं बोलते, ठीक है। तो ऐसा है, ये जीडीआर का पूरा प्रोसेस है, आप एक बार उसको रीड करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। और आज अपन पढ़ रहे हैं तो एक बार घर जाके ऊपर ऊपर जरूर रीड कर लेना ताकि वो तुरंत क्लियर हो जाए, ठीक है। नहीं तो फिर वो पूरा क्लियर हो जाएगा, तो पूरा क्लियर नहीं होना चाहिए, ठीक है। कोई डाउट यहां तक के? कोई भी डाउट?
मैंने टाइम ऐसे ही रखा हूँ कि अपने को आज मैक्सिमम जितने सेक्शंस हो सकते हैं उतने कवर कर लेंगे, क्योंकि आगे के सेक्शंस बड़े हैं, आपको पता ही है ऑडिट ऑडिटर्स वगैरह में बहुत टाइम लगता है, तो उसमें थोड़ा ज़्यादा डीप में जाएंगे। सो ये भी वैसे डीप में ही जा रहे हैं, मैं सिर्फ रीड नहीं कर रहा हूँ, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट्स बताते जा रहा हूँ ऊपर ऊपर। तो अगर आपको लगता है कि कोई डीप में जाना चाहिए कोई पर्टिकुलर पॉइंट में, तो आप मुझे बोल सकते हैं। लग रहा है ऐसा कुछ? ठीक है, तो ऐसा करके अपन वैसे लगभग पूरे ही रिवाइज कर लेंगे जितना ज़रूरी है। ऊपर के कुछ सेक्शंस मैंने छोड़ दिया क्योंकि वो पता है आपको, उसमें भी जो काम के हैं जैसे थ्री है ये की है अपन ने रिवाइज, ठीक है, बाकी वो डॉक्ट्रिन वगैरह में कोई मतलब नहीं है अभी। अब यहाँ पे 41 कंप्लीट होता है, एक सिर्फ प्राइवेट प्लेसमेंट का एक सेक्शन बचता है, इसके बाद चैप्टर चेंज होता है, इसके बाद शेयर कैपिटल चालू होगा। अब यहाँ पे कुछ सेक्शंस ऐसे भी हैं जो आपको इन नंबरिंग में नहीं आते, जैसे 447, 447 ये वैसे 148 सेक्शंस में नहीं कवर होता, बट इस पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपको, तो ध्यान रखना है। 447 में ये ऑडिट में भी है आपको, अब ऑडिट पढ़ चुके हो आपने तो आपने देखा होगा वहाँ भी बहुत सारी चीज़ें सेम आती है, जैसे कि प्राइवेट प्लेसमेंट की प्रोसेस वहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। सो ऐसा कॉमन बहुत सारी चीज़ें हैं। ऑडिट एंड ऑडिटर तो पूरा ऐसा का ऐसा वहाँ पे छाप के दिया है, जैसे यहाँ पे है वैसे ही वहाँ पे भी है। सो दोनों जगह आपको फ़ायदा हो जाता है। वहाँ थोड़ा ज़्यादा डीप में पढ़ते हो आप, यहाँ पे अपन चार क्लास, चार पांच क्लास में करते हैं, वहाँ पे आपको पूरा वो पंद्रह पंद्रह दिन चलता है। हाँ,
सर वहाँ से पढ़े और यहाँ से पढ़े तो चलेगा
यहाँ ज़्यादा इजी पड़ेगा आपको।
सर वहाँ डीप में ना वहाँ पढ़ ली और यहाँ से रीड कर ली तो
हाँ हाँ चलेगा, तो चलेगा, कहीं से भी पढ़ो ना, एक ही चीज़ है, वो कॉन्सेप्ट थोड़ी चेंज हो रहा।
वहाँ डीप में ना ज़्यादा
डीप में लगभग उतना ही है, उसमें टाइम ज़्यादा देते हो आप, बाकी डीप में उतना ही है। यहाँ आपने अगर देखे होंगे तो उतना ही है।
सर चारों हो गए डीप
वो कारो अलग हो गया, वो आ, वहाँ पे अभी वो चेंज हो जाएगा, वैसे वो लॉ में आ जाएगा अभी कुछ टाइम बाद, तो अगले जो न्यू कोर्स आ रहा है ना उसमें वो लॉ में आ रहा है,
सर पूरा ही कट रहा ना चैप्टर तो।
यहाँ पे रहेगा, उधर से हट जाएगा, उधर से पूरा ऑडिट एंड ऑडिटर्स हट जाएगा, सो ऑडिट में ख़त्म हो जाएगा, वो यहाँ पे रहेगा। खैर वो बात की बात है। तो वो कारो वगैरह यहाँ तो बिल्कुल नहीं है अभी, फ़िलहाल नहीं है, आगे आएगा तो आप कर सकते हैं, वहाँ से पढ़ना है तो पढ़ो, बट बाकी जो कॉन्सेप्ट कॉमन है वो उतना ही डीप में यहाँ भी है, उतना ही डीप में वहाँ भी है। सिर्फ वहाँ टाइम ज़्यादा देते हो आप, वहाँ पे वही चीज़ को आप घिस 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 के बार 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 पढ़ते रहते हो तो वहाँ रट जाता है। यहाँ पे अपन समझते हैं और फिर आगे बढ़ जाते हैं, बट वहाँ पे वो रटते बैठना पड़ता है, उसमें है ही क्या, गिनती से गिनती की चीज़ें ऑडिट में समझने वाली। खैर तो 447 भी ध्यान रखना, इसमें भी छोटा फ्रॉड और बड़ा फ्रॉड ऐसा दो बताया हुआ है, पता है आपको, 10 लाख और 1% ऑफ द टर्नओवर।
बड़ा फ्रॉड, उसके ऊपर बड़ा फ्रॉड, या जो भी विच एवर इज लोअर, ठीक है। तो 10 लाख का फ्रॉड भी बड़ा हो जाएगा या 1% ऑफ टर्नओवर का भी बड़ा हो जाएगा। तो 1 लाख का फ्रॉड भी बड़ा हो सकता है क्योंकि विच एवर इज लोअर है, ठीक है। और छोटा फ्रॉड उससे अलग है तो, और पब्लिक इशू इन्वॉल्व है अगर, पब्लिक इंटरेस्ट, तो फिर वहाँ पेनल्टी कम से कम 3 साल की रहेगी, ठीक है। ऐसा पड़ा है, पेनल्टी दी हुई है, वहाँ दिया है 6 महीने से 10 साल तक की सज़ा, और अगर पब्लिक इंटरेस्ट इन्वॉल्व है तो कम से कम 3 साल की सज़ा, ठीक है। तो ऐसा दिया हुआ है। और पेनल्टी दी गई है 1 गुना से 3 गुना, ठीक है, three times, 3 times of the amount involve in the fraud, ठीक है। सो ये बड़ा फ्रॉड, बड़ा फ्रॉड ही पूछा जाएगा, छोटा फ्रॉड नहीं पूछेंगे, तो दिया है वो। फिर अब प्राइवेट प्लेसमेंट, ऑनलाइन वालों को भी कोई, अ, डाउट रहे तो पूछ लिया करो, डरा मत करो, डरते हैं कुछ लोग।
कितने ऑनलाइन?
ऑनलाइन में 20 लोग हैं, 20 पार्टिसिपेंट्स, वहाँ ज़्यादा है, यहाँ कम है। हम्म, ठीक है। तो प्राइवेट प्लेसमेंट देख लेते हैं। कुछ लोग होंगे ऐसे बैठे बैठे स्क्रीनशॉट लेते जा रहे होंगे पटपट, ऐसे भी होंगे, वैसे इसमें होता नहीं शायद टीम्स में। तो अब स्क्रीनशॉट की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने पहले ये सब चीज़ें बनाए हैं तो ये सब है आपके बुक में, सब चीज़ें पूरे डायग्राम्स बने होंगे। प्राइवेट प्लेसमेंट में क्या किया जाता है, एक कंपनी होती है, पहले तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास करो and if authorised by articles company can go for private placement. इसमें कुछ लोगों को हम इनकी डिटेल निकाल के रख लेते हैं और इनको बाय नेम ऑफर भेजते हैं। ऑफर भेजा जाता है through private placement offer letter, plus इसके साथ Application फॉर्म्स लगा के भेजे जाते हैं। इनको, अ, सिलेक्ट किया जाता है पहले से, सिलेक्ट ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स होते हैं। ये मैक्सिमम कितने जाना चाहिए? मैक्सिमम 200, मैक्सिमम 200, जिसमें क्यू आई बीज नहीं काउंट करते और एसऑप्स जिनको दिए गए हैं उनको काउंट नहीं किया जाता एम्प्लॉयज़ को, ठीक है। सो बाकी सिलेक्ट ग्रुप 200 के ऊपर नहीं होना चाहिए। इन लोग फिर अप्लाई करेंगे, इनको बाय नेम ही ऑफर जाना चाहिए। दे कैन नॉट रिनाउंस, रिनाउंसिएशन का अधिकार नहीं है, जिसको ऑफर गया वही एक्सेप्ट कर सकता है, रिनाउंस नहीं कर सकता। There should not be public media, media involve नहीं होना चाहिए, कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं, कुछ नहीं, तो मीडिया इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। देन Applications जब आती है आपको, इसके बाद आप इनको अलॉटमेंट करोगे। Applications आने के बाद विद इन 60 डेज आपको अलॉटमेंट कंप्लीट करना है। जो भी पैसा आता है इसको अगेन सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है। ये यूज किया जा सकता है ओनली फॉर अलॉटमेंट, अलॉटमेंट के अगेंस्ट या फिर रिफंड, रिफंड करने में। 60 दिन के अंदर अलॉटमेंट नहीं हुआ तो अगले 15 दिन में रिफंड करो, 15 दिन में रिफंड नहीं किया तो 12% के ब्याज के साथ कंपनी इसको वापस करेगी। ठीक है, so from the end of 60 days यहाँ से इंटरेस्ट लगना चालू हो जाएगा। ठीक है, फिर दो, अ, बीस हजार रुपए की फेस वैल्यू कम से कम लेना पड़ता है हर व्यक्ति को, जितने भी लोग हैं, तो ये जो हाई नेटवर्थ इन्वेस्टर्स ही होते हैं, कम से कम 20,000 की वैल्यू की सिक्योरिटीज इनको लेना पड़ता है। इनमें से एक भी चीज़ का अगर कॉन्ट्रावेंशन हो जाता है तो ये पब्लिक इशू मान लिया जाएगा। जैसे अगर आपने मीडिया यूज कर लिया, पब्लिक इशू हो गया, ऑफर लेटर बाय नेम नहीं गया, ओपन टू ऑल हो गया, पब्लिक इशू हो गया। फिर 200 से ज़्यादा संख्या हो गई इन अ फाइनेंशियल ईयर, एक साल में 200, आप दो दो सौ करके दो तीन बार दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक साल में 200, दूसरे साल 200, ऐसा कर सकते हो। अगर आप डिबेंचर्स भी दे रहे हैं, इक्विटी भी दे रहे हैं, तो ये 200 200 को क्लब नहीं किया जाता। ठीक है, सो डिबेंचर्स अलग लिमिट गिनी जाएगी, इक्विटी अलग गिनी जाएगी, प्रेफरेंस अलग, सब अलग गिना जाएगा। ठीक है, तो ये इसके ऊपर क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं बुक में, तो आपने देखे होंगे। ठीक है, सो ये प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफर लेटर आने के बाद अलॉटमेंट होना चाहिए। अलॉटमेंट होने के बाद रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट ये फाइल करना पड़ता है विद दी रजिस्ट्रार। यहाँ पे टाइम 15 डेज दिया है, बाकी सब जगह 30 डेज होता है, यहाँ 15 डेज दिया है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, टाइम वगैरह याद रखने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो ये है सेक्शन नंबर 42 प्राइवेट प्लेसमेंट। फिर सेक्शन 43 से काइंड्स ऑफ शेयर कैपिटल चालू होता है। काइंड्स ऑफ शेयर कैपिटल में दो आते हैं, इक्विटी और प्रेफरेंस। फिर प्रेफरेंस यानी वो जिसमें प्रेफरेंस डिविडेंड पे प्रेफरेंस होता है और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल पे प्रेफरेंस होता है। हो सकता है इनको एडिशनल डिविडेंड और एडिशनल रीपेमेंट भी मिल रहा है, फिर भी ये प्रेफरेंस ही कहलाएँगे अगर इनको पहले मिलता है तो। इक्विटी अगेन दो प्रकार के हो सकते हैं, नॉर्मल वोटिंग राइट्स और differential rights. Differential rights will be related to either voting और डिविडेंड और other rights. Generally DVR shares issue किए जाते हैं, differential voting rights. Differential voting वाले, अ, शेयर्स जो है, वोटिंग राइट्स वाले shares, they should not exceed 74% total shares जो हैं, टोटल वोटिंग के हिसाब से, टोटल वोटिंग में 74% वोटिंग मैक्सिमम डीवीआर की हो सकती है, उससे ज्यादा नहीं। और डीवीआर के लिए ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन लगता है, ध्यान रखना, क्योंकि बाकी जगह स्पेशल लगता है, बट डीवीआर ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से इशू किया जा सकता है। ठीक है, सो ये है।
फिर प्रेफरेंस तो पढ़े थे आपने, प्रेफरेंस में, अ, यहाँ पे अपन ने ज़्यादा डिटेल में नहीं देखा, बट आपने फाउंडेशन लेवल पे बहुत पढ़ा है प्रेफरेंस में, क्यूमुलेटिव, नॉन क्यूमुलेटिव वो सब, तो यहाँ पे उतना डीप में नहीं देखे अपन ने। हाँ, कन्वर्टिबल, नॉन कन्वर्टिबल, ये सब। हाँ नहीं, अब इररिडीमेबल नहीं हो सकते, पहले हुआ करते थे, अब हर प्रेफरेंस शेयर जो है ये रिडीमेबल ही रहेगा। सेक्शन 55 के हिसाब से every preference share should be redeemable within 20 years. Infrastructure में डील कर रहे हैं तो 20 इयर्स से ज़्यादा का हो सकता है, नहीं तो 20 इयर्स।
लेकिन सर बीस साल होने के बाद उसको वापस से रिन्यू भी तो कर सकते हैं।
रिन्यू नहीं कर सकते, वो वापस होंगे, फिर आप नया इशू करो।
नहीं तो सर वही हो गया ना, इररिडीमेबल हो गया वो।
हाँ नहीं, वैसा नहीं बोल सकते, ऐसे थोड़ी। इररिडीमेबल वो जिसमें रिडेम्पशन की कोई डेट नहीं होती। सो, हाँ तो वो करो ना, वो मना नहीं है, तो आप वो कर सकते हो, ठीक है।
सर बीस साल बाद लिए फिर नहीं दिए। तो पढ़ाई कर रहे हैं।
चलो, सो ये है शेयर कैपिटल। फिर 44 कोई काम का नहीं है। नेचर ऑफ शेयर्स, इसमें सिर्फ ये बोला है कि शेयर्स जो होते हैं मूवेबल प्रॉपर्टी होते हैं, it can be transferred in the manner provided, uh, uh, provided in the articles. Like, uh, public company है तो फ्रीली ट्रांसफरेबल है और प्राइवेट कंपनी है तो रिस्ट्रिक्टेड ट्रांसफर रहेगा, तो कोई खास काम का नहीं है। 45 कोई खास काम का नहीं, नंबरिंग ऑफ शेयर्स होना चाहिए, हर शेयर का एक डिफरेंट नंबर होना चाहिए, लेकिन डीमैट में अगर होल्ड कर रहे हो तो उसकी कोई डिस्टिंक्टिव नंबर नहीं होती। 46 सर्टिफिकेट ऑफ शेयर्स, सर्टिफिकेट के भी सेपरेट नंबर होना चाहिए, हर शेयर का सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए। अलॉटमेंट है या सब्सक्राइबर टू Memorandum है तो विद इन 2 मंथ्स, 2 महीने के अंदर होना चाहिए। ये आगे दिया है सेक्शन 56 में। सो 56 में बताया हुआ है कि कितने दिन के अंदर अलॉटमेंट के सिक्योरिटीज का सर्टिफिकेट देना पड़ता है, ठीक है। तो शेयर सर्टिफिकेट 2 महीने के अंदर और ट्रांसफर ट्रांसमिशन है तो 1 महीने के अंदर, विद इन 1 मंथ सर्टिफिकेट इशू करना पड़ता है। इसमें 2 स्टॉपल पढ़े थे आपने, शायद याद होंगे या भूल भी गए होंगे तो याद दिला देता हूं। 2 स्टॉपल लगते हैं, एक estoppel as to title. Title का स्टॉपल मीन्स अगर किसी के पास शेयर सर्टिफिकेट है तो company can not deny his title. Company ये नहीं बोल सकती कि he is not the owner. अगर उसको शेयर सर्टिफिकेट इशू किया, कंपनी ने गलती से, एक व्यक्ति है इसको अलॉटमेंट नहीं हुआ, उसको लिख के आ गया लेटर में कि आपको अलॉटमेंट नहीं किया, आपको पैसा रिफंड कर देंगे, पैसा रिफंड आ गया, बट कुछ टाइम बाद उसको शेयर सर्टिफिकेट भी आ जाता है और इसमें लिखा है उसका नाम, समझो ये है मिस्टर मुकेश, तो मिस्टर मुकेश का नाम लिखा है और उनको शेयर सर्टिफिकेट दे दिया। कल चलकर ये व्यक्ति इसको बेच देता है टू मिस्टर अनिल, अनिल को बेच देता है। तो ऐसे cases में अब अनिल को Company डिनाई नहीं कर सकती, अनिल को ये नहीं बोल सकती कि नहीं नहीं मुकेश तो हमारा शेयर होल्डर ही नहीं था। So company will be stop from denying that he is not a share holder. तो मान लिया जाएगा कि उसको शेयर्स दिए थे, सर्टिफिकेट था तो शेयर होल्डर है। हाँ, ये खुद नहीं बोल सकता कि मैं शेयर होल्डर हूं क्योंकि उसको पता है, बट ये गुड फेथ में काम कर रहा है तो ये बोल सकता है कि मुझे नहीं पता था, मुझे तो लगा उसके पास सर्टिफिकेट है, that means he is a share holder. So company को इसको शेयर्स देना पड़ेगा या फिर कॉम्पेंसेट करके देना पड़ेगा। अगर शेयर्स नहीं देते तो उसको पैसा कॉम्पेंसेट करके देना पड़ेगा। दूसरा एक और, अ, स्टॉपल लगता है, स्टॉपल रिलेटेड टू पेमेंट। अगर शेयर सर्टिफिकेट में लिख दिया है कि ये फुल्ली पेड शेयर्स हैं, भले ही एक्चुअल में वो पार्टली पेड थे, तो भी वो फुल्ली पेड मान लिए जाएंगे for any person who is acting in good faith. Again same rule है गुड फेथ वाला। That means अगर समझो एक Company थी, एक Company है, ये Company ने शेयर्स इशू कर दिए थे अनिल को। अब अनिल जो है इसके पास लिखा है कि ये फुल्ली पेड है, शेयर सर्टिफिकेट है और इसमें लिखा है फुल्ली पेड, जबकि एक्चुअल फैक्ट यह है कि इसने पूरा पैसा नहीं दिया, it is only partly paid. कल चलकर अनिल इसको बेच देता है मुकेश को, और मुकेश देखता है अरे इसमें फुल्ली पेड लिखा है तो इसने पूरा पैसा पे कर दिया इसको, तो यहाँ पे मुकेश के हाथ में अब ये फुल्ली पेड माने जाएंगे। That means company can not claim any amount from Mukesh. ठीक है, ये दूसरा स्टॉपल लगता है ऑन the Company. तो पहला है स्टॉपल रिलेटेड टू Title, दूसरा है स्टॉपल रिलेटेड टू पेमेंट। ठीक है, सो Company इससे पेमेंट नहीं मांग सकती। हाँ, अनिल से जरूर मांग सकती है क्योंकि ही वॉज अवेयर, बट ये गुड फेथ में अगर काम कर रहा है तो यहाँ पे इसको, अ, फुल्ली पेड माना जाएगा, इसके हाथ में शेयर्स फुल्ली पेड है। तो ये दो स्टॉपल रखते हैं। ठीक है, फिर वोटिंग राइट्स, वोटिंग राइट्स अलग चैप्टर में देखा है आपने, तो ये सीक्वेंस से चल रहे हैं अपन, लेकिन वोटिंग राइट्स जो है ये सीक्वेंस में नहीं आता, ये आपने पढ़ा है मीटिंग वाले से, अ, चैप्टर में। मीटिंग वाले चैप्टर में जब सेक्शन 106, 107, 108, 109, 110 चालू होते हैं, उसके पहले 47 दिया है। तो 47 में लिखा है कि वोटिंग राइट्स किसको मिलते हैं। सो ये बोलता है equity share holder is entitled to voting rights. एक सेकेंड, हैंग हो रहा है। सो 47 बोलता है कि इक्विटी शेयर होल्डर को वोटिंग राइट मिलता है और प्रेफरेंस शेयर होल्डर को वोटिंग राइट मिलता है only on that particular resolution जो उसको डायरेक्टली अफेक्ट करता है। सो इक्विटी शेयर होल्डर को हर रेजोल्यूशन पे वोटिंग मिलेगी, लेकिन प्रेफरेंस शेयर होल्डर को सिर्फ उस रेजोल्यूशन पे वोटिंग मिलेगी which directly affects his rights, अगर उसको डायरेक्ट फर्क पड़ता है तो। इनडायरेक्ट फर्क तो हर चीज से पड़ेगा, इसलिए इनडायरेक्ट वाले नहीं, जो डायरेक्टली उसको अफेक्ट करते हैं उसके लिए वो वोट कर सकता है। अगर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दो साल तक प्रेफरेंस डिविडेंड न दिया जाए तो उसको पूरे रेजोल्यूशंस पे वोट करने का अधिकार मिल जाता है, जिस पे वोटिंग की जा सकती है by the equity share holder. ठीक है, फिर जब वोटिंग की जाएगी तो voting by show of hands होती है तो वन पर्सन वन वोट, और अगर वोटिंग बाय पोल होगा या इलेक्ट्रॉनिक मीन्स होगी तो जितने वोट्स हैं उतने टोटल काउंट किए जाएंगे। एंड वोटिंग में ज़रूरी नहीं होता कि वो हर वोट एक प्रकार से ही दे। फॉर एग्जाम्पल अगर वो एक वोट पे हाँ बोल रहा है तो दूसरे पे ना भी बोल सकता है। तो ये पढ़ा था हमने सेक्शन 106 में, ठीक है, तो इसीलिए वो साथ में दिया हूं मैंने 47, 106, ये वोटिंग राइट्स को रिस्ट्रिक्ट करता है। वोटिंग राइट्स रिस्ट्रिक्ट करने के लिए बोला गया है कि कभी भी नॉन पेमेंट ऑफ कॉल्स के लिए वोटिंग राइट्स रोके जा सकते हैं, ठीक है। तो 106 रिस्ट्रिक्ट करता है, देखो ये 47 है, फिर 106 रिस्ट्रिक्शन ऑन वोटिंग राइट है, और 107, 108, 109, 110 ये चार अलग-अलग प्रकार की वोटिंग है। 106 restriction on voting right, 107 voting by show of hands, 108 electronic means, 109 post, uh, poll, 110 postal ballot. ये लाइन से आते हैं, इसके साथ आपको 47 दिया हुआ है, ठीक है। सो ये 47 यहाँ पे है, बट एक्चुअल में बुक में आप देखोगे तो, अ, आपको मीटिंग वाले चैप्टर में दिखेगा। 48 variation of share holders right. बहुत ज़्यादा स्पीड होंगी तो बता देना, वैसे मेरे हिसाब से ठीक चल रही है, बट अगर आपको लगे तो बता सकते हो, कोई पॉइंट पे ज़्यादा डीप में जाना है तो। आप अगर बुक लेके आए हो तो बुक से आप एक एक उसको देखते जाओगे, एक एक पेज, तो आपको पूरा वो क्लियर होते जाएगा कि क्या क्या अपन पढ़ रहे हैं, ठीक है। सो नहीं लाए हैं तो भी चलता है, आप यहाँ भी ध्यान दोगे तो भी चलेगा, शॉर्ट नोट्स भी चलेंगे, मेन बुक से भी आप देखोगे तो पूरा अपन चलते जा रहे हैं एक एक, ठीक है। 48 लास्ट सेक्शन है शेयर कैपिटल वाला, उस चैप्टर का लास्ट सेक्शन दिया हुआ है 48। 48 में बताया है कि अगर आप किसी शेयर के वोटिंग राइट, अ, कोई भी राइट चेंज करना चाहते हैं, वोटिंग ही नहीं, कोई भी राइट्स चेंज करना चाहते हैं, वेरिएशन इन द राइट्स करना चाहते हैं, तो ये नहीं किया जा सकता जब तक के राइटिंग में शेयर होल्डर्स ना लिख के दें या फिर जब तक के स्पेशल रेजोल्यूशन पास ना हो। अब स्पेशल रेजोल्यूशन तो पास हो गया, लेकिन कई बार कुछ शेयर होल्डर होते हैं जो बोल रहे थे कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, वोटिंग राइट चेंज नहीं होना चाहिए, तो उनको अधिकार दिया गया है। वो इस वेरिएशन के अगेंस्ट, पहले तो वेरिएशन 75% से हो जाएगा, और ये क्लास राइट्स की बात हो रही है, तो क्लास राइट्स मींस कभी ऐसा हो सकता है इक्विटी में ही दो प्रकार है, इक्विटी ए और इक्विटी बी। अगर आप सिर्फ इक्विटी ए के राइट्स बदल रहे हैं तो सिर्फ उनकी मीटिंग बुलाई जाएगी, बी वालों की नहीं, ठीक है। सो, उनकी मीटिंग बुलाओ, 75% रेजोल्यूशन पास करो, या फिर उनसे राइटिंग में ले लो और आप उनके राइट्स बदल सकते हैं। बट जिन लोगों ने डिसेंट किया था उन लोग फिर अपील कर सकते हैं। टेन परसेंट होना चाहिए कम से कम इन एग्रीगेट, अकेला भी हो सकता है या मिलके दस परसेंट। ये लोग ट्रिब्यूनल जा सकते हैं, एनसीएलटी। एनसीएलटी जाके इन लोग अपील करेंगे कि ये वेरिएशन को सेट असाइड करो, कैंसिल करो। फिर ट्रिब्यूनल दोनों पक्षों को सुनते हुए ऑर्डर पास करेगा। इसके लिए टाइम लिमिट है twenty one days. twenty one days के अंदर इनको ट्रिब्यूनल जाना पड़ता है। जिस दिन रेजोल्यूशन पास हुआ वहां से इक्कीस दिन के अंदर उनको जाना पड़ेगा, one tenth of the total, uh, members, तो डिसेंट जो कर रहे हैं वो लोग। फिर ट्रिब्यूनल ऑर्डर पास करेगा और जो भी ट्रिब्यूनल का ऑर्डर रहेगा दैट विल बी फाइनल, इसके अगेंस्ट कोई अपील नहीं हो सकती, ठीक है। तो ये फाइनल ऑर्डर रहेगा ट्रिब्यूनल का। फिर सेक्शन फोर्टी नाइन ये आपको स्पेसिफिक नहीं दिखेगा, लेकिन अगला चैप्टर जो आप पढ़ोगे उसमें कॉल्स वाला एक पार्ट दिया हुआ है। तो कॉल्स वाले पार्ट में एक एक लाइन दी हुई है, हर एक पॉइंट वाइज दिया है, उसमें एक पॉइंट दिखेगा आपको, call should be on uniform basis. तो अगर आप गुप्ता जी से दस रुपए के शेयर पे पाँच रुपए मंगा रहे हो तो पांडे जी से भी उतने ही आना चाहिए, अ, शर्मा जी से भी उतने आना चाहिए, दुबे जी से भी उतने ही आना चाहिए, यूनिफॉर्म बेसिस। ये लिखा हुआ है सेक्शन नंबर फोर्टी नाइन में, यूनिफॉर्म बेसिस। बहुत काम का नहीं है एग्जाम के हिसाब से, फाउंडेशन लेवल पे कॉल्स वगैरह पे आते हैं, यहाँ पे चांस कम है। फिर अगर आप कॉल एडवांस में ले लेते हैं तो वो भी चलेगा, ये राइट देता है सेक्शन फिफ्टी, ये भी एक लाइन में वही दिया है, पहले फोर्टी नाइन दिया है, दो लाइन छोड़ के फिफ्टी दिया है। सो वही पॉइंट वाइज आप देखोगे तो दो लाइन छोड़ के फिफ्टी सेक्शन भी वहां लिखा है, एडवांस कॉल्स। तो कॉल्स इन एडवांस ये लिया जा सकता है by the company, company advance में कॉल ले सकती है और ये रिफंड करने की जरूरत नहीं होती। इस पे इंटरेस्ट जरूर दिया जा सकता है। पढ़ा था इंटरेस्ट कितना देते हैं? बारह परसेंट, छः परसेंट वो पार्टनरशिप वाला है, बारह परसेंट है, बारह परसेंट मैक्सिमम इंटरेस्ट दिया जा सकता है, ठीक है। और अगर आ, नहीं, प्रॉफिट नहीं भी है तो भी आपको पे करना पड़ता है, because it becomes a debt, क्योंकि वो एडवांस लिया हुआ है, तो ये शेयर होल्डर्स फंड नहीं माना जाता है, क्रेडिटर जैसा माना जाएगा। जब कल चलकर अगर कंपनी बंद भी हो गई तो बाकी सब शेयर होल्डर को वापस मिलेगा, लेकिन उसके पहले कॉल्स इन एडवांस वाला पैसा पे किया जाएगा। तो पहले क्रेडिटर्स, फिर कॉल्स इन एडवांस और उसके बाद फिर बाकी शेयर होल्डर्स, ठीक है। तो कॉल्स इन एडवांस इसको हम डेट मान लेते हैं। सेक्शन इक्यावन इंपॉर्टेंट है, एक ही लाइन का दिया हुआ है लेकिन क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एमसीक्यू वगैरह में भी आ सकता है। अगर कंपनी के Articles में लिखा है, एओए ने स्पेसिफाई करना चाहिए, अगर एओए में लिखा हुआ है तो company can pay Dividend on the basis of paid up value. दस रुपए का शेयर है, सिर्फ छह रुपया पेड अप है तो छह रुपए के ऊपर डिविडेंड बांटा जाएगा। So if authorised by the Articles, Articles से पहले पूछना पड़ेगा। Articles को बोलेंगे साहब ऐसा करे क्या, Articles बोलेंगे हाँ हाँ कर लो कर लो, तो फिर ऐसा किया जा सकता है। वो बोलेंगे नहीं नहीं, तो फिर नहीं कर सकते। फिर Articles को बदल डालो, बदल सकते हैं आप। तो खैर, तो ये वो वाले Articles नहीं है, ये Articles means Articles of association, ठीक है। So dividend in proportion to amount paid up दिया जा सकता है, but only if it is authorised by the Articles, ठीक है। तो स्पेसिफिक सेक्शन एक लाइन में दिया हुआ है, a company if authorized by Articles may pay dividend in proportion to the paid up amount of the capital, ठीक है। फिर 52, अब ये 52 याद रखने वाला एक सेक्शन है, यहाँ तो कम चांस है, अकाउंट्स में आने के ज़्यादा चांस है। सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट के कितने यूजेस होते हैं? 5 यूज होते हैं एक नॉर्मल कंपनी के लिए, और प्रिस्क्राइब्ड कंपनी जो कि, अ, इसमें आती है, इंड एएस कवर करती है, उसमें 3 ही यूज होते हैं, ठीक है। कौन कौन से यूज? एक तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस खत्म करना, बोनस, बोनस पहले दिया हुआ है, प्रीमियम और डिस्काउंट ऑन सिक्योरिटीज, शेयर्स हो या डिबेंचर्स हो कुछ भी, फिर बायबैक, बायबैक लास्ट है, और एक है कुछ तो भी,
एक्सपेंसेस इशू के लिए।
हाँ इशू, ये तो इसमें आ गया ना, premium discount,
नहीं, अलग से।
preference shares, preference shares के रिडम्पशन के टाइम प्रीमियम पे करना, सो वो ये ऐसे 5 चीजें हैं। इसमें अगर प्रिस्क्राइब्ड कंपनी है तो वो सिर्फ बोनस दे सकती है, premium discount on any securities नहीं, सिर्फ इक्विटी शेयर्स के लिए प्रीमियम डिस्काउंट राइट ऑफ कर सकती है और बायबैक कर सकती है, सिर्फ 3 काम। याद आ रहा है कुछ? सो, ऐसा पढ़ा था, यहाँ सिर्फ इक्विटी आ जाएगा प्रिस्क्राइब्ड कंपनी के लिए, ठीक है। सो ये है सेक्शन नंबर 52, 52। सो ये अकाउंट्स में भी पढ़ा होगा आपने, अकाउंट्स में भी सेम चीज़ आती है और वहाँ ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अकाउंट्स में भी थ्योरी आता है, पता ही होगा आपको, थर्टी, थर्टी फाइव मार्क्स तो आता ही है थ्योरी का। हाँ थ्योरी आता है अकाउंट्स, पता नहीं आपको
फाइव।
थ्योरी आता है ना, एएस वगैरह आते हैं ना
सर मतलब चालीस पास होने के लिए थर्टी फाइव मार्क का
क्या? हाँ थर्टी, थर्टी फाइव मार्क का थ्योरी आता है। सो एएस आ जाते हैं।
सो ऐसा है, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, बावन हो गया, तिरपन, तिरपन बोलता है, अगेन इंपॉर्टेंट सेक्शन है, prohibition on shares, issue of shares at discount, discount पे आप इशू नहीं कर सकते। सो, हाँ, वो 54 बोलता है स्वेट इक्विटी कर सकते हैं, 53 प्रोहिबिट करता है, इसीलिए 54 की वर्डिंग्स चालू होती है नॉट विदस्टैंडिंग सेक्शन 53, 53 को ओवरराइड करते हुए a company may issue sweat equity shares to its directors employees at a discount, ठीक है। और जब डिस्काउंट की बात हो रही है तो डिस्काउंट ऑन फेस वैल्यू नहीं दिया जा सकता, आप इशू प्राइस पे जरूर दे सकते हैं डिस्काउंट, ठीक है, बट फेस वैल्यू पे नहीं दिया जा सकता। फिर issue of sweat equity shares, sweat equity shares आप इशू कर सकते हैं ऑन डिस्काउंट, ये अलाउड रहेगा, ठीक है। सो ये भी वैसे बहुत ज़्यादा चांस नहीं है क्वेश्चन पूछने के, बट कभी आ भी सकता है। सी कैटेगरी है वैसा स्वेट इक्विटी शेयर्स का, सो वो कैसे इशू होते हैं वगैरह, तो चांसेस कम है, बट फिर भी कभी पूछ लिया तो लिखते आना चाहिए। फिर ये इंपॉर्टेंट है 55, 55, अकाउंट्स में भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे भी redeemable preference share, redemption of preference shares की अकाउंटिंग भी आती है, आपने देखा होगा अकाउंट्स में, वैसे यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट है। सो रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स अगर आप करना चाहते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स अगर रिडीम करना है तो सबसे पहले तो इशू करने के बारे में बोला है। अगर कंपनी इशू करना चाहती है तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके एंड ऑथोराइज बाय एओए हो तो company may issue redeemable preference shares. So redeemable preference shares issue कर सकते हैं to the preference share holder, इनसे पैसा आएगा, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। रिडम्पशन की डेट बताई गई है मैक्सिमम 20 इयर्स। साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि अगर एक्सेप्ट अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर में डील करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, तो उस केस में आप मोर देन 20 इयर्स भी रख सकते हैं, but subject to a condition, एक पोर्शन आपको part of the capital shall be redeemed annually.
एनुअली रिडीम करना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा कैपिटल, ठीक है। फिर रिडम्पशन के टाइम क्या होगा? रिडम्पशन के टाइम कंपनी इनको पैसा देगी, पैसा आया था जब हमने इशू किया और रिडीम कर रहे हैं तो रिडीम करते वक्त पैसा देना पड़ेगा। फिर पैसा देके शेयर्स वापस लिए जाएंगे, प्रेफरेंस शेयर्स वापस लिए जाएंगे। ये पैसा कहां कहां से दिया जा सकता है? एक तो फ्रेश इशू और profit and loss account reserves, free reserves जो कि डिस्ट्रीब्यूट किए जा सकते हैं to the, uh, share holders as dividend. अगर आप फ्रेश इशू करते हैं तो there will be no need of CRR, पर पी एंड एल यूज करते हैं तो you will have to create CRR. Accounts में आपने देखा होगा कई बार दोनों यूज होता है, कुछ फ्रेश इशू कुछ पी एंड एल। तो ऐसे केस में आप, अ, जो फ्रेश इशू है उसका कुछ नहीं करते, लेकिन जो पी एंड एल से यूज हुआ है उसका सीआरआर क्रिएट करते हैं। सीआरआर का एक ही यूज होता है, इसको आप क्रिएट कर सकते हैं एज बोनस शेयर्स। इसीलिए आप अकाउंट्स में देखोगे तुरंत ही बोनस की एंट्री हो जाती है। ज्यादातर क्वेश्चंस में आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि हमने सीआरआर क्रिएट किया and company has decided to issue fully paid up bonus shares, तो तुरंत वो सीआरआर को कन्वर्ट कर देते हैं इनटू बोनस शेयर। सो वो एक ही एंट्री पास करना है, बाकी कुछ पैसा आने जाने की बात ही नहीं है। सो, uh, इसको बोनस में कन्वर्ट कर दिया जाता है by passing a resolution and filing, uh, by, uh, by the book entries. तो नॉर्मल से एंट्रीज पास की जाती है, सीआरआर अकाउंट को डेबिट किया जाता है एंड इक्विटी शेयर को क्रेडिट किया जाता है, ठीक है। फिर इसके अलावा प्रीमियम, ये तो हो गया मेन आपका जो पैसा है वो। अगर प्रीमियम पे आप इसको रिडीम कर रहे हैं, दैट मीन्स 100 रुपया था तो ये 100 रुपया वापस करने को आप दो चीज यूज कर सकते हैं, फ्रेश इशू या पी एंड एल। फिर प्रीमियम के लिए क्या यूज कर सकते हैं, तो इसमें बताया गया है दो टाइप की कंपनीज, एक जो स्पेसिफाइड प्रिस्क्राइब्ड कंपनीज है वो, और जो अदर्स हैं वो। अदर्स यूज कर सकती है सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट और प्रॉफिट्स। प्रिस्क्राइब्ड कंपनीज अगेन दो भागों में विभाजित की गई है। अगर preference shares before this act है तो वो यूज कर सकती है सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट और प्रॉफिट्स, और अगर आफ्टर है तो वो यूज कर सकती है ओनली प्रॉफिट्स। इसको अगर आप सेक्शन 52 से कंपेयर करते हैं तो 52 से कंपेयर करने पे भी सेम चीज़ आपको समझ में आती है। अगर प्रिस्क्राइब्ड कंपनी है तो वो प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने को, अ, जो प्रीमियम है वो यूज़ नहीं कर सकती, ठीक है। प्रिस्क्राइब्ड कंपनी वहाँ 52 से भी मैच होता है, ठीक है। तो 52 जो है प्रीमियम का कहाँ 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 यूज़ है, तो प्रिस्क्राइब्ड कंपनी ये यूज़ कर सकती है, अ, सिर्फ ये तीन चीज़ों के लिए, वो प्रेफरेंस शेयर को प्रीमियम पे करने को यूज़ नहीं कर सकती, ठीक है। तो ऐसा है। इतना ही नहीं, इसमें आगे और भी बताया है सेक्शन 55 में, अगर कंपनी रिडीम नहीं कर पाती है तो क्या करेंगे, तो हम बैंक जाके लोन ले लेंगे और फिर पैसे से रिडीम कर लेंगे। नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। अगर हम रिडीम नहीं कर पाते हैं, पैसा नहीं पे कर पाते हैं, तो हमको इनको बुलाना पड़ेगा। प्रेफरेंस शेयर होल्डर की एक मीटिंग बुलाई जाएगी, इनके, अ, 3/4 इन वैल्यू कंसेंट ली जाएगी, ट्रिब्यूनल के पास Application की जाएगी, ट्रिब्यूनल को बोला जाएगा हम ये नहीं रि-, रिडीम कर पा रहे क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है, सो हम लोन नहीं ले सकते इसके लिए। हम इन लोगों की मीटिंग बुलाएँगे जिन लोग कंसेंट नहीं दे रहे। ट्रिब्यूनल बोलेगा सबसे पहले जिन्होंने कंसेंट नहीं दिया उनको पैसा वापस कर दो, फिर जो लोगों ने कंसेंट दिया उन लोगों के पुराने प्रेफरेंस शेयर्स वापस लो और नए प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर दो। हम मान लेंगे कि पुराने प्रेफरेंस शेयर्स रिडीम हो गए और न्यू प्रेफरेंस शेयर्स इशू हो गए, जबकि कोई पैसा आया नहीं, कोई पैसा गया नहीं। और ये नए प्रेफरेंस शेयर्स डिविडेंड के बदले भी दिए जा सकते हैं, जो अनपेड डिविडेंड होगा, जो अक्रू होके जमा हो गया है, उसके बदले भी आप न्यू प्रेफरेंस शेयर्स दे सकते हो, ठीक है। तो इस पे भी सवाल पूछा जाता है, A company is not in a position to redeem the preference shares due to its weak financial position and इसीलिए वो बैंक अप्रोच कर रही है, बैंक से लोन लेना चाहती है ताकि वो बिजनेस में ये, अ, पैसा वापस करने के लिए यूज कर पाए। तो क्या ये किया जा सकता है? आंसर इज नो, नहीं किया जा सकता। तो वो क्या कर सकते हैं, तो सिर्फ ये रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं और एनसीएलटी से अप्रूवल लेके नए प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मान लिया जाएगा unredeemed preference shares have been redeemed और न्यू प्रेफरेंस शेयर्स फिर चालू रहेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है सेक्शन नंबर 55। यहाँ पे आपका ये वाला शेयर कैपिटल के चैप्टर भी कंप्लीट होता है। इसके बाद ट्रांसफर एंड ट्रांसमिशन चलते हैं 56 से लेके 59 तक। 60 ये अलग है। फिर, अ, 60 में सिर्फ वो बताया जहाँ जहाँ आप ऑथोराइज कैपिटल रखते हो वहाँ वहाँ सब्सक्राइब पेड अप कैपिटल बताना पड़ता है, पढ़ते हैं ये भी। फिर 61 ये भी power of limited company to alter share capital, ये पढ़ेंगे अपन, ये लाइन से पढ़ेंगे। फिर यहाँ तक कोई डाउट होगा तो पूछ लो, अभी ऑनलाइन वाले भी हैं। सो 55 सेक्शन हुए अपने, आगे वाले सेक्शन थोड़े बड़े हैं और आरटीपी भी थोड़ा डिस्कस करना है, आरटीपी में भी काफ़ी चीज़ें हैं।
ठीक है, अभी तक जो पढ़े उसमें इतना ही था, और कुछ है क्या? प्रॉस्पेक्टस वाले इसमें था। सो प्रॉस्पेक्टस वाले इसमें जो प्राइवेट प्लेसमेंट है ना, उसमें एक नया रूल आया है। ये रूल 2022 में ही आया है आखिर आखिर में, तो इसीलिए ये आपको बुक में नहीं दिखेगा। एक नया रूल लाया गया 2022 में कि ऐसा जो देश है, जैसे अपन भारत है, ये भारत की जहाँ जहाँ लैंड बॉर्डर टच होती है, जैसे पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, यहाँ यहाँ जो लैंड बॉर्डर्स जहाँ जहाँ टच होती है वहाँ के देशों में आप प्राइवेट प्लेसमेंट नहीं करोगे। सो, जब तक के गवर्नमेंट की परमिशन नहीं मिलती। सो, मेनली क्योंकि आजू बाजू वाले जो देश हैं, बांग्लादेश हो गया, नेपाल वगैरह हो गया, इनसे अपने रिलेशन उतने अच्छे नहीं हैं। सो, इसीलिए बीच में आजकल बहुत सारे मैसेजेस भी चल रहे हैं कि यूक्रेन में ऐसा हुआ तो वो तो आजू बाजू में चले गए पनाह लेने, अपने साथ अगर कोई ऐसा वॉर होगा तो अपने तो आजू बाजू दुश्मनी है हर जगह। सो, हाँ सही में अपने पास कुछ नहीं है। सो, इसीलिए यहाँ पे एक रूल बनाया इन्होंने सिक्योरिटी को देखते हुए। Provided also that no offer or invitation of any securities under this rule shall be made to a body corporate incorporated. ना ही आप बॉडी कॉर्पोरेट को इशू करोगे, ना ही एक national of a country which shares the land border. Land border Sri Lanka में आप इशू कर सकते हो, it is not sharing the land border, ठीक है। सो जो जमीन से जुड़ा हुआ है अपने साथ एकदम जुड़े हुए जो लोग हैं उन लोगों के देश में आपने इशू नहीं करना है, ठीक है। With India unless such body corporate और national as the case में भी have obtained, तो उनको ऑब्टेन करना है government's approval under foreign exchange management non debt instrument rules 2019 and attach the same with the private placement offer cum application letter, ठीक है। ये न्यूली इंसर्टेड है, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो ऐसा है। सो, ये नया रूल है, रूल uh, 22 में आया है, अभी रिसेंट है, तो आपके बुक में ये नहीं है, तो ये ध्यान रखना है। फिर डिपॉजिट्स तक अभी पहुंचने के अपन, रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस, तो ये अमेंडमेंट साथ साथ हो जाएंगे। बहुत मेजर अमेंडमेंट्स नहीं है, अगर आप खुद भी पढ़ते हैं तो आपको समझ जाएंगे। जैसे ये एक अमेंडमेंट आया जो अपना सी एस आर एक्टिविटी रहती है, तो सी एस आर एक्टिविटी में अभी बीच में हर घर तिरंगा चालू हुआ था, तो वो हर घर तिरंगा के लिए अगर किसी ने खर्चा किया होगा, तिरंगा बनाने के लिए खर्चा किए हैं या फिर उसका पब्लिसिटी करने के लिए किए हैं, तो उसको भी सी एस आर एक्टिविटी में इंक्लूड करो, ऐसा बोला, क्योंकि ये पेट्रियोटिज्म को बढ़ावा देता है। तो ये वाले पॉइंट पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, सी एस आर वाले टॉपिक पे पढ़ेंगे अपन, अभी आने का है। तो ये हर घर तिरंगा वाला आया है ये, तो इनको सी एस आर में लाया, ये भी बाद का है इसीलिए आपके बुक में नहीं है। तो 22 का है, आपकी बुक पहले बन चुकी होती है, सो जुलाई 22 में ये अमेंडमेंट्स आए हैं।
ठीक है, सो ऐसा है। चलो देखते हैं, बाकी कुछ चीज़ें आपके इसमें है, जो पुराने अमेंडमेंट्स है वो आ चुके हैं, आपके बुक में दिखेंगे, जो नए अमेंडमेंट्स है वो नहीं दिखेंगे। हाँ, तो हम थे यहाँ पे सेक्शन छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन और उनसाठ, ये देखते हैं अभी, जिसमें आपको सेक्शन नंबर छप्पन पता होगा। मुझे लगता नहीं वैसे अब ज़्यादा क्वेश्चन इस पे पूछना चाहिए, बट कुछ भरोसा नहीं। मुझे इसलिए नहीं लगता क्योंकि ये ट्रांसफर एंड ट्रांसमिशन फिजिकल फॉर्म वाले रूल्स हैं। फिजिकल फॉर्म में अगर ट्रांसफर ट्रांसमिशन होता है तो कैसे होता है ये बताया हुआ है। अगर डीमैट में है तो वो तो ऑनलाइन होता है, आप, आ, अपने डीमैट अकाउंट से खरीदी बिक्री कर सकते हैं। लेकिन अगर फिजिकल फॉर्म में सिक्योरिटीज़ हैं तो उसका ट्रांसफर ट्रांसमिशन कैसे होता है तो सेक्शन 56 बताता है। सेक्शन 56 क्या बोलता है, अगर एक व्यक्ति अपनी होल्डिंग ट्रांसफर करना चाहता है, ट्रांसफरर, ट्रांसफरी, तो इसको शेयर सर्टिफिकेट ये देना पड़ेगा आगे वाले को, प्लस एक डीड बनाना पड़ेगा, शेयर ट्रांसफर डीड। ये डीड में एक डेट लिखी होती है, इस डेट के अंदर, इस डेट के साठ दिन के अंदर आपने इससे फिर पैसा भी ले लिया होगा, इसके साठ दिन के अंदर इस डीड को और शेयर सर्टिफिकेट को जमा कर दो कंपनी के पास। ये आप डिपॉजिट करोगे विद इन सिक्सटी डेज, साठ दिनों के अंदर। इसके बाद कंपनी अगर ये पार्टली पेड शेयर्स हैं तो इसको नोटिस भेजेगी। अगर पार्टली पेड है और ट्रांसफरर ने जमा किया है तो यहाँ नोटिस भेजा जाएगा। नोटिस में लिखा रहेगा कि ये पार्टली पेड शेयर्स है, क्या तुम सही में खरीदना चाहते हो, और इसको दो हफ्ते का टाइम दिया जाएगा, within two weeks. He should respond within two weeks. अगर ये कुछ नहीं बोलता है तो कंपनी अपनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की या शेयर ट्रांसफर कमेटी की मीटिंग बुलाएगी। इसमें ट्रांसफर को रजिस्टर किया जाएगा, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स को अपडेट किया जाएगा, शेयर सर्टिफिकेट को एंडोर्स किया जाएगा और एंडोर्स करके इसको इशू किया जाएगा to the transferee within one month. एक महीने के अंदर ये किया जाएगा। ठीक है, within one month he will transfer it to the transferee. फिर यहाँ पे एक और पॉइंट बताया है, यहाँ पे ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि ट्रांसफरर ने ही जमा करना चाहिए या ट्रांसफरी ने भी नहीं करना चाहिए। सो इसीलिए यहाँ पे एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका, अगर ट्रांसफरर नहीं करता है तो ट्रांसफरी भी ये कार्य कर सकता है। ट्रांसफरी विद इन सिक्सटी डेज डिपॉजिट करे एंड एक्चुअल प्रैक्टिस में ट्रांसफर ही ये कार्य करता है, ठीक है। और इसमें स्टैम्प ड्यूटी भी लगती है, स्टैम्प ड्यूटी पे करना पड़ता है क्योंकि ये एक प्रकार का प्रॉपर्टी है जो ट्रांसफर हो रही है, तो उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी होती है। तो यहाँ पे ये कंपनी के पास ये भी जमा कर सकता है विद इन सिक्सटी डेज, साठ दिन के अंदर ये भी जमा कर सकता है। अगर ये जमा करेगा तो भी सेम प्रोसेस है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मीटिंग बुलाएंगे, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स अपडेट करेंगे, share transfer book, share trans certificate transfer इसके नाम से कर देंगे। शेयर सर्टिफिकेट इशू करने की टाइम लिमिट बताई गई है। अगर सब्सक्रिप्शन टू एमओए का केस है तो दो महीने के अंदर शेयर सर्टिफिकेट देना चाहिए। अगर अलॉटमेंट है तो दो महीने के अंदर देना चाहिए। Transfer of allotment of shares हैं, अगर ट्रांसफर ऑफ सिक्योरिटीज हैं, शेयर्स हो या डिबेंचर्स हो, तो एक महीने के अंदर शेयर्स भी और डिबेंचर्स भी। और अगर अलॉटमेंट ऑफ डिबेंचर्स हैं तो छह महीने के अंदर शेयर डिबेंचर सर्टिफिकेट इशू करना पड़ेगा, ठीक है। सेक्शन नंबर छप्पन चार, छप्पन में दिया है ये, ठीक है। तो ये पूरा छप्पन है। छप्पन ये बोलता है जब आप ये जमा करोगे तो ट्रांसफरर का तो सिर्फ नाम दे दो तो चलेगा इस डीड में, लेकिन ट्रांसफर की पूरी डिटेल होना चाहिए, उसका नाम भी रहता है, उसका सरनेम, उसकी फैमिली नेम, फैमिली नेम भी बताया जाता है, ऑल्सो नोन एज वगैरह, फिर ऑक्यूपेशन एंड एड्रेस, ये चीज़ें लिखी हुई है सेक्शन नंबर 56 में, ठीक है। फिर अगर पार्टली पेड थे तो अगर इसने जमा किया है तो इसको नोटिस भेजा जाता है, ये लिखा हुआ है सेक्शन 56 में। लेकिन अगर इसने खुद जमा किया है तो नोटिस भेजने का प्रावधान नहीं है। फिर भी जनरली कंपनी उस केस में भी नोटिस देती ही है, दूसरी पार्टी को नोटिस देगी कि ऐसा ऐसा हमारे पास जमा हुआ है ट्रांसफर डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो वैसे कानून में लिखा है सिर्फ वो केस में देना है नोटिस जब ट्रांसफरर ने जमा किया है document and partly paid shares हैं, ठीक है। फिर इसमें एक चीज और लिखी है, अगर दोनों के नाम डिपॉजिटरी में रजिस्टर्ड हैं और डीमैट अकाउंट में शेयर्स हैं तो फिर ये वाली प्रोसेस नहीं फॉलो करना। एक चीज और लिखी है, अगर ट्रांसमिशन का केस है तो ये के, ये वाली प्रोसेस फॉलो नहीं करना। ट्रांसमिशन में ऐसी कोई डीड वगैरह नहीं लगती, ट्रांसमिशन हैज इमीडिएट इफेक्ट। उसके ऊपर एक केस था world wide agencies versus Margaret T Desser का, केस याद नहीं होगा आपको, मैंने आपको बोला था याद रखने की जरूरत नहीं है, सो याद नहीं किए होंगे आपने। सो वो केस था, उसमें बोला था transmission has an immediate effect, यहाँ मैं घचका वहां मेरे सिक्योरिटीज ट्रांसमिट हो गई, तो वो करना नहीं पड़ता। और इसीलिए वहां पे कोई डीड नहीं लगती, सिंपल एक लेटर लगता है, तो मेरे वारिसदार बता देंगे कंपनी को कि ये शेयर सब मेरे नाम से ट्रांसमिट कर दो, तो वो तुरंत कर देगी कंपनी। फिर अगर दो तीन लोग हैं मेरे वारिसदार तो फिर वहां एक एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट लगता है सक्सेशन सर्टिफिकेट, तो वो कोर्ट से बनवाना पड़ता है, फिर वो ट्रांसमिट किए जाएंगे, ठीक है। सो ऐसा है।
फिर ट्रांसमिशन जो है, ट्रांसमिशन के केस में और ट्रांसफर में कुछ डिफरेंसेस हैं। जैसे ट्रांसफर में जनरली अमाउंट इन्वॉल्व होता है, पैसा, ट्रांसमिशन में नहीं होता। ट्रांसफर में स्टैम्प ड्यूटी लगती है, ट्रांसमिशन में नहीं लगती। ट्रांसफर में शेयर ट्रांसफर डीड बनी, बनाई जाती है, एस एच फोर फॉर्म है इसका, इसमें बनाई जाती है, जबकि ट्रांसमिशन में इसकी आवश्यकता नहीं लगती। ट्रांसफर लॉक इन पीरियड में नहीं किया जा सकता, ट्रांसमिशन लॉक इन में भी हो जाता है। ट्रांसफर में, अ, डेट्स वगैरह लाइबिलिटीज ट्रांसफर नहीं होती, बट ट्रांसमिशन में डेट्स वगैरह भी, अ, ट्रांसफर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें ट्रांसफर और ट्रांसमिशन के डिफरेंस में दी हुई है आपको, ठीक है। सो ऐसा है। फिर ये हो गया छप्पन। सत्तावन कोई खास काम का नहीं, पनिशमेंट फॉर पर्सोनेशन है। पर्सोनेशन यानी अगर कोई व्यक्ति, अ, झूठ दर्शा रहा है, वो शेयर्स प्राप्त करना चाहता है या डिविडेंड प्राप्त करना चाहता है और इसीलिए वो गलत व्यक्ति बन के जा रहा है, मेरे शेयर सर्टिफिकेट मिले किसी को और वो शशांक शर्मा बन के कंपनी के पास पहुंच गया, तो उसके ऊपर पनिशमेंट लगेगी। पनिशमेंट मुझे भी ध्यान नहीं है, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है ना, तो कुछ तो भी एक लाख से पाँच लाख रुपए है, देखो दिया होगा वन टू फाइव ऐसे ही है मेरे ख्याल से। ये एक ही जगह है जहाँ फ्रॉड होने के बाद फोर फोर्टी सेवन नहीं लगता, बाकी हर जगह फ्रॉड है तो four forty seven, but punishment for personation में फ्रॉड है पर फोर फोर्टी सेवन नहीं। हाँ, इसका चैप्टर अलग है, तो ये भले ही छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसाठ, इकसठ बताता हूँ मैं, पर सत्तावन आपको मिलेगा चैप्टर इसके बाद मेंबर्स वाले चैप्टर में, पर्सोनेशन ऑफ मेंबर है वो, इसीलिए लेफ्ट हैंड साइड के पेज में नीचे दिया होगा।
सर एक साल से तीन साल।
हाँ, एक साल और सी-, तीन साल की सज़ा,
Five one lakh to five lakh.
वन टू फाइव है ना, हाँ, वन लाख टू फाइव लाख और एक साल से तीन साल, ठीक है। तो ये याद था मेरे को, ये भूल गया था। सो ऐसा है, तो ये सत्तावन में ये पेनल्टी है, वैसे काम की नहीं है, एग्जाम में नहीं पूछी जाएगी। सो पेनल्टी फॉर पर्सोनेशन है, if any person, uh, tries to obtain the benefits of the shares, dividend ले रहा है, शेयर ट्रांसफर करवाना चाह रहा है, जबकि एक्चुअल में वो, वो व्यक्ति है ही नहीं जिसको ये मिलना चाहिए, तो वो झूठ बोल रहा है, वो पर्सोनेट कर रहा है, वो रूप बदल रहा है, तो ऐसे केस में उसके ऊपर ये पेनल्टी लगेगी, ठीक है। तो सत्तावन है। अट्ठावन ये शायद लास्ट एग्जाम रहेगी जहां ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो शायद पूछ लें इस बार। पब्लिक कंपनी के लिए, प्राइवेट के लिए तो पूछ ही सकते हैं। अट्ठावन बोलता है अगर एक कंपनी, मान लो प्राइवेट कंपनी के एंगल से समझते हैं हम पहले, अगर एक कंपनी रिफ्यूज कर देती है शेयर्स ट्रांसफर करना, समझो यहां पे डॉक्यूमेंट्स जमा हुए तो कंपनी ने विद इन थर्टी डेज, तीस दिन के अंदर ट्रांसफर या ट्रांसमिशन के डॉक्यूमेंट जमा हुए, यहाँ से तीस दिन के अंदर एक प्राइवेट कंपनी ने इन्फॉर्म करना चाहिए ट्रांसफरर और ट्रांसफरी को, नोटिस देना पड़ेगा कि मैं इसको रिफ्यूज कर रहा हूं। सो कंपनी बोलेगी कि हम ये ट्रांसफर को रिफ्यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब ये रिफ्यूज हो गया तो हमको फिर ट्रिब्यूनल जाने का अधिकार है। यहां पे सिर्फ ट्रांसफरी को अधिकार है, ट्रांसफरर नहीं जा सकता, ट्रांसफरी को अधिकार है। जब भी रिफ्यूजल आया, समझो यहां पे आ गया था, तो यहां से विद इन थर्टी डेज वो ट्रिब्यूनल जा सकता है, और अगर नोटिस नहीं आया तो फिर यहां से सिक्सटी डेज बोला है, और यहां से सिक्सटी डेज बोला यानी अल्टीमेटली तीस दिन मिलेंगे फ्रॉम दिस डेट, ठीक है। तो तीस दिन निकल गए, उसके बाद और तीस दिन मिलेंगे, यानी effectively he has a time of thirty days to file application to the tribunal. और कौन जाएगा? ट्रांसफर ही जाएगा एनसीएलटी, ठीक है। थर्टी डेज का टाइम है, अगर नोटिस ऑफ रिफ्यूजल आया तो वहां से थर्टी डेज, कुछ नहीं आया तो यहां से सिक्सटी डेज, दैट मीन्स यहां से थर्टी डेज, ठीक है। सो एनसीएलटी फिर दो प्रकार का ऑर्डर पास करेगी, या तो वो डिसमिस कर देगी अपील को, या फिर वो ऑर्डर पास करेगा। ऑर्डर में तीन चीज हो सकती है, एक तो दस दिन के अंदर ट्रांसफर ट्रांसमिशन रजिस्टर करो, दूसरा रजिस्टर ऑफ मेंबर्स को अपडेट करो, और तीसरा अगर कोई नुकसान हुआ है तो वो नुकसान की भरपाई, डैमेजेस, तो ये डिले होने से जो नुकसान होगा उसकी भरपाई। ये प्राइवेट कंपनी। बिल्कुल सेम चीज अगर पब्लिक कंपनी है तो पब्लिक कंपनी में ये टाइम लिमिट सेम है, थर्टी डेज के अंदर, अ, उन्होंने मना करना चाहिए, बताना चाहिए, बट ये जो टाइम लिमिट है तीस दिन, ये तीस के जगह हो जाएगा साठ दिन, और ये जो टाइम लिमिट है साठ दिन, इसके जगह हो जाएगा नब्बे दिन। इन शॉर्ट प्राइवेट कंपनी के केस में तीस दिन का टाइम मिलता है फॉर फाइलिंग द अपील, और पब्लिक कंपनी में साठ दिन का टाइम मिलता है फॉर फाइलिंग द अपील, ठीक है। सो ये दिया हुआ है अट्ठावन में। फिर उनसठ, fifty nine, rectification of register of members. Rectification कब होता है? जब गलती है, एरर है। एरर कैसी हो सकती है? तीन प्रकार की एरर। किसी का नाम होना चाहिए बट नहीं है, किसी का नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में नहीं होना चाहिए बट है, या फिर अननेसेसरी डिले किया जा रहा है या डिफॉल्ट हो रहा है कंपनी के तरफ से या डिपॉजिटरी के तरफ से। Application कौन करेगा?
Application will be by the aggrieved person. जानबूझ के एग्रीव्ड पर्सन लिखा है क्योंकि मेंबर वर्ड अगर लिखते हैं तो वही व्यक्ति कर सकता है जिसका नाम लिखा गया है in the register of members. अगर मेरा नाम नहीं लिखा गया तो I am not a member, but होना चाहिए था, तो मैं Application तब कर पाऊंगा जब ये वर्ड लिखा होगा एग्रीव्ड पर्सन। तो एग्रीव्ड पर्सन वर्ड इसीलिए लिखना पड़ा। तो एग्रीव्ड पर्सन भी अपील कर सकता है, दूसरा व्यक्ति मेंबर अपील कर सकता है, एनी मेंबर, और तीसरा व्यक्ति Company भी अपील कर सकती है ये रेक्टिफिकेशन के लिए। अब Company कैसे करेगी? तो Company तब करेगी जब डिफेक्ट है, एरर है in the register of beneficial owners, तो वो वाला भी, अ, ठीक करना है तो सेक्शन 59 में कवर होता है। ठीक है, किसके पास होगी? वेयर? एनसीएलटी, और अगर फॉरेन रजिस्टर है तो competent court outside India, Bharat के बाहर का जो कोर्ट बताया गया है वहां पे अपील होगी। फिर अगेन एनसीएलटी दोनों पक्षों को सुनते हुए सेम ऑर्डर पास करेंगे, या तो डिसमिस हो जाएगा या तो ऑर्डर के द्वारा 10 दिन के अंदर रजिस्टर करो, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स अपडेट करो एंड डैमेजेस पे करो। ये तीन ऑर्डर्स यहां भी सेम टू सेम पास होते हैं। ठीक है, ये है rectification of register of members. ठीक है, फिर 60 नंबर, 60 नंबर बताता है, कोई खास काम का नहीं, इग्नोर करो, चलेगा। यहां सिर्फ ये बोला है जहां जहां ऑथोराइज कैपिटल आपने लिखा है वहां वहां सब्सक्राइब्ड कैपिटल और पेड अप कैपिटल भी लिखना पड़ता है। क्योंकि अगर आप मुझसे पूछते हैं कि सर आपके कैप्स लर्निंग प्राइवेट लिमिटेड का ऑथोराइज कैपिटल कितना है, मैंने आपको बता दिया 2 करोड़ रुपए। अब एक्चुअल में तो हमने उतना पैसा लगाया ही नहीं, हमने पेड अप कैपिटल रखा सिर्फ 50,000 का, बट मैं बताऊंगा 2 करोड़ रुपए तो आप गुमराह हो जाओगे, आपको एक गलत इंप्रेशन आएगा मन में। इसीलिए इट इज कंपलसरी कि मैं अगर कोई भी डॉक्यूमेंट में, कोई भी बिल पे, लेटर हेड पे, कोई भी लेटर पेपर पे ऑथोराइज कैपिटल बता रहा हूं तो in an equally prominent place in the conspicuous characters वैसे के वैसे मुझे सब्सक्राइब्ड कितना है और पेड अप कितना है ये भी बताना पड़ेगा। इट इज कंपलसरी। नहीं बताए तो अगेन पेनल्टी है, पेनल्टी Company पे भी है और, अ, डायरेक्टर्स पे भी है। पेनल्टी बहुत कम है वैसे, 5,000 रुपये है शायद, पर फॉर ईच डिफॉल्ट है। सो वो मुझे याद नहीं है, ये आपको दिखेगा शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में। शेयर कैपिटल में जहाँ नॉमिनल वगैरह ये सब पढ़ा है वहाँ पे ये वाला भी एक पॉइंट दिखेगा आपको। ठीक है, शेयर कैपिटल वाला चैप्टर है, शेयर कैपिटल है ना, चैप्टर नंबर, अ, सिक्स, अ, फाइव में ही रहेगा जहाँ तक। तो उसमें देखो नॉमिनल कैपिटल, अ, फिर issued capital, subscribe capital, paid up capital, वो सब है। उसमें जहाँ पे वो पेड अप कैपिटल वाला लिखा है ना, वहाँ पे ब्रैकेट में लिखा होगा सेक्शन 60। खैर वो काम का नहीं है, बट देख लेना, पेनल्टी वैसे भी कोई काम की नहीं है। ठीक है, और, अ, कम ही है पेनल्टी वैसे, बट वो फॉर ईच डिफॉल्ट है तो बढ़ जाती है वो।
सेक्शन 61, 61 कहाँ पढ़ा था? तो 61 था Memorandum वाले चैप्टर में, एमओए एओए वाला चैप्टर है जो ऑल्टरेशन ऑफ कैपिटल क्लॉज। 61 बताता है कैपिटल क्लॉज ऑल्टर किया जा सकता है बाय ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, बाकी के क्लॉजेस स्पेशल रेजोल्यूशन, सिर्फ कैपिटल क्लॉज ऑल्टर हो सकता है बाय ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन। इसमें आप स्प्लिट भी कर सकते हैं, इसमें आप कंसोलिडेट कर सकते हैं, सब डिवाइड कर सकते हैं, इसमें आप, अ, स्टॉक में कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू फुल्ली पेड शेयर्स, या रिकन्वर्ट कर सकते हैं वाइस वर्सा। एंड ई वाला पॉइंट, लास्ट वाला पॉइंट, जिसमें आप कैंसल कर सकते हैं, कैंसल या डिमिनिश। कौन सा portion? The unsubscribed capital, unsubscribed portion को कैंसल करना है। एंड आगे दिया है it will not be called as reduction of share capital. ये रिडक्शन नहीं कहलाएगा क्योंकि रिडक्शन में सब्सक्राइब्ड पोर्शन कैंसल होता है। अगर हमने शेयर्स लेके निकले थे, कंपनी बेचना चाहती थी शेयर्स, समझो 1 लाख, कंपनी के शेयर्स बेचे गए सिर्फ 90,000, दैट मीन्स 10,000 अनसब्सक्राइब्ड रह गए। अब ये अनसब्सक्राइब्ड है, किसी ने खरीदा ही नहीं, आप इसको कैंसिल कर रहे हैं तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, वैसे भी ये कोई खरीदा नहीं था, इससे बैलेंस शीट पे तो कोई इंपैक्ट ही नहीं पड़ता, बैलेंस शीट में ये अमाउंट कहीं दिखता ही नहीं। आपने देखा होगा बैलेंस की शीट जिसमें आपको यहां पे दिखता है, यहां जब इक्विटी लिखा है ना, यहां लिखा दिखेगा subscribed, issued, subscribed and paid up capital, यहां दिखेगा आपको, ठीक है। और बाहर जो अमाउंट आता है पेड अप अमाउंट आता है। अब इसमें दिक्कत क्या होगी ना, अगर आपको यहाँ पे सब्सक्राइब्ड और इशूड अलग दिख रहा है, जैसे इशूड दिखेगा 1 लाख और सब्सक्राइब्ड दिखेगा 90,000, तो थोड़ा देखने में अजीब लगता है। इसीलिए आप इसको अगर कैंसिल करना चाहो तो आप सीधा-सीधा अनइशूड कैपिटल को कैंसिल कर, अ, अनसब्सक्राइब कैपिटल को कैंसिल कर दो। तो अब दिखेगा क्या कि इशूड है 90,000 और सब्सक्राइब्ड है 90,000। सो ऐसा दिखेगा तो दिखने में गड़बड़ नहीं दिखती, तो बाकी और कोई रीजन नहीं है। इसीलिए इसको ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो रही, कोई बैलेंस शीट के फिगर्स चेंज नहीं होते, सिर्फ ये प्रेजेंटेशन का स्टाइल चेंज होता है, तो उससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता। वैसे भी ये किसी ने लिया ही नहीं था, उसका पैसा आने ही नहीं वाला था। सो जो किसी ने सब्सक्राइब ही नहीं किया तो वो कभी पे अप होगा ही नहीं, पेड अप होगा ही नहीं। सो वो चीज़ को कैंसिल करना वो होता है सेक्शन 61 में।
सो, ये रिडक्शन नहीं कहलाता क्योंकि आपने अनसब्सक्राइब्ड पोर्शन को कैंसिल किया है। अगर आप सब्सक्राइब्ड पोर्शन कैंसिल करते हैं तो वो सेक्शन 66 में कवर होता है, which is reduction of share capital, और इसके लिए फिर एनसीएलटी की परमिशन प्लस स्पेशल रेजोल्यूशन की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। और उसमें और भी प्रोसेस है, वहाँ पे, अ, क्रेडिटर्स की मीटिंग वगैरह होगी, वो सब चीज़ एक्स्ट्रा की वहाँ होती है, ठीक है। सो सेक्शन 61, सो 61 में ये चीज़ें बताई है कि यहाँ ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से आप ऑल्टर कर सकते हैं अपना कैपिटल क्लॉज। फिर 62 अभी नहीं हो पाएगा, 63 भी नहीं, 64 पढ़ लो। 64 आपके बुक में 66 के साथ दिया है, 66 जब पढ़ते हो उसके जस्ट ऊपर दिया है। तो ये सिंपल आपको नोटिस देना पड़ता है रजिस्ट्रार को, रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म करना पड़ता है आपका कैपिटल चेंज हो रहा है। तो ये कैपिटल कहाँ कहाँ चेंज होता है, 61 में चेंज होता है जिसमें आप शेयर कैपिटल चेंज कर रहे हैं। हाँ, इवन एक पॉइंट छूट गया, आप ऑथोराइज कैपिटल को बढ़ा सकते हो यहाँ, ऑथोराइज कैपिटल इंक्रीज करना भी सेक्शन 61 में आता है, फर्स्ट पॉइंट में, ए वाले पॉइंट में, ठीक है। सो ऑथोराइज कैपिटल अगर आप बढ़ा रहे हो तो उसका भी रिटर्न फाइल किया जाता है रजिस्ट्रार के पास। वैसे ही 62 में हम पढ़ेंगे जिसमें अगर गवर्नमेंट का पैसा हमने नहीं दिया तो गवर्नमेंट रेजोल्यूशन पास करके कन्वर्ट कर देती है डिबेंचर्स या लोन्स को इनटू शेयर्स। अभी रिसेंटली ये हुआ है आइडिया वोडाफोन के केस में। सो आइडिया वोडाफोन जो है वी आई, सो उसके केस में अभी हुआ है, सरकार ने अपना कुछ लोन था, डेट था, वो कंपनी पे नहीं कर पा रही थी, तो कंपनी का वो डेट कन्वर्ट कर दिया गया इनटू इक्विटी शेयर, और उस दिन आइडिया के शेयर सीधा 20% के अपर सर्किट पे थे। सो अभी रिसेंट न्यूज़ थी वो। सो ये होता है रियल लाइफ में भी, तो सरकार ने वो कन्वर्ट कर दिया। सो कन्वर्ट करने से वैसा देखा जाए तो कोई फायदा नहीं होता सरकार को, क्योंकि उल्टा वो शेयर्स में कन्वर्ट हो गए तो फिक्स जो इंटरेस्ट मिलने का अधिकार था वो भी खत्म हो जाता है। बट फिर भी मेन एम होता है सरकार उसको कंट्रोल कर ले। सो आगे चल के शायद, अ, कुछ बता नहीं सकते, हो सकता है कि B S N L Idea merge होते दिखे, चांसेस हैं क्योंकि सरकार कंट्रोल बना रही है तो शायद हो, और इसीलिए एकदम से उसके शेयर्स बढ़ गए थे। बट फिर कुछ दिन बाद उन्होंने कुछ, अ, रिजल्ट्स वगैरह गड़बड़ कुछ तो भी पोस्ट किया और फिर से शेयर्स नीचे आए, नहीं तो 8 रुपए के ऊपर चले गए थे, 8 रुपये 30 पैसे वगैरह। हाँ, तो ब-, बड़ी बात है उसके लिए, आइडिया है वो। आइडिया वोडाफोन के शेयर कहाँ 3-4 रुपये 5 रुपये चल रहे थे, 8 रुपये पहुँच गए एकदम। अब फिर से टूट टूट के 6 रुपये 80 पैसे पे आ गए, तो फिर से जाएगा ऊपर। तो अगर वही पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो फिर से वो 10-15 रुपये, इवन आने वाले टाइम में अगर ये न्यूज़ पॉजिटिव आ गई मर्ज वगैरह होने की, तो फिर वो, अ, 25-30 रुपये 40 रुपये भी हो सकता है आने वाले 2 से 3 साल में। तो गैम्बल है, तो लेके छोड़ दिए, ऐसा कर सकते हैं आप कि 1000 शेयर ले लो, 6-7 हज़ार रुपये के आ रहे हैं, 10,000 रुपये इन्वेस्ट कर दो, भूल जाओ। अगर बढ़ गए तो बीवी बच्चे दुआएँ देंगे, सो नहीं बढ़े तो डूब गए समझो। खैर चलो छोड़ो।
सो, वो भी अगर होता है, अगर कन्वर्ट किया गया, गवर्नमेंट ने अपनी होल्डिंग को कन्वर्ट कर दिया, लोन को कन्वर्ट कर दिया इनटू शेयर्स, तो ये भी आपको, अ, नोटिस देना पड़ेगा टू द रजिस्ट्रार। कोई भी ऑल्टरेशन होता है तो वो नोटिस देना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसके लिए टाइम दिया गया है thirty days, thirty days from the alteration आपको नोटिस देना पड़ता है टू द रजिस्ट्रार, ठीक है। फिर 65 कोई काम का नहीं है। 65 बोलता है जब अनलिमिटेड कंपनी लिमिटेड बनती है तो उसको रिजर्व कैपिटल क्रिएट करना है, तो create reserve share capital, that means जब कंपनी बंद होगी तब वो पैसा मंगाया जा सकता है, तो ये कोई काम का नहीं है। 64 पे भी क्वेश्चन चांस कम है क्वेश्चन पूछने के। फिर 67 से बाय बैक चालू होते हैं, 67, 68, 69, 70 बाय बैक, डिबेंचर्स, नॉमिनेशन कोई काम का नहीं। नॉमिनेशन फिर भी इस बार पढ़ लेना क्योंकि अभी न्यू रूल्स चल रहे हैं नॉमिनेशन के, अ, अभी कंपलसरी नॉमिनेशन हो गया है बहुत सारी चीज़ों में, म्यूचुअल फंड वगैरह में। Either you will have to opt out या फिर आपको नॉमिनेट करना पड़ेगा, बट कुछ भी नहीं किया ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। फिर यहाँ से डिपॉजिट चालू होंगे 73 से 76 ए, जिसमें अगेन, अ, 74 कोई काम का नहीं है, ये ट्रांजिशनल प्रोविजन था, डैमेजेस फॉर फ्रॉड वगैरह नहीं है। फिर यहाँ से चार्जेस चालू होंगे 87 तक, 88 से रजिस्टर ऑफ मेंबर्स 95 तक, और 96 से आगे मीटिंग वाले सेक्शंस चालू होते हैं 122 तक। 123 से डिविडेंड चालू होगा 127 तक, 128 से बुक्स ऑफ अकाउंट्स चालू होगा 138 तक, और यहाँ से ऑडिट एंड ऑडिटर्स चालू होगा, ठीक है। कोई डाउट होगा तो पूछ लो, बाकी अभी सेक्शंस नहीं कर पाएंगे अपन तो अभी ब्रेक ले लेते हैं, एक लॉन्ग ब्रेक, कल मिलेंगे। हाँ, 22 घंटे का ब्रेक। हाँ, कोई डाउट आया सर भेज दीजिएगा आप लिस्ट एज इट इज। हाँ, सोचता हूँ। <laughs> चलो, धमकी है, धमकी एकदम, सर भेज दीजिए, हाँ एकदम एज इट इज। ये है हर्ष। <laughs> रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट आ गया सर, रिक्वेस्ट। चलो चलो, कोई डाउट ऑनलाइन वाले, ऑफलाइन वाले?
घर पे एक बार पढ़ो, पढ़ोगे ना तो एकदम पक्का हो जाएगा, तकलीफ नहीं जाएगी, लॉ पक्का हो जाएगा एकदम, यानी पास होना हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। सो, थोड़ा स्पीड अप तो कर ही रहे अपन, बट उतना ज़रूरी है, टाइम कम है ना अपने पास। सो वन डे रिविजन नहीं ले पाया मैं, टाइम नहीं था उतना, और अभी भी टाइम एकदम लिमिटेड है। मेरी क्लास ख़त्म होती है और बस पाँच मिनट की गैप पे आपकी क्लास है, उसके बाद फिर दो घंटे मेरी क्लास है, पंद्रह मिनट की गैप पे टैक्स की क्लास है। सो टाइम लिमिट बहुत ही यानी एकदम पैक शेड्यूल में बीच में रखी गई है क्लास, तो इसीलिए अपने पास टाइम बहुत कम है, बट ठीक है, हो जाएगा उसमें, अपन ये स्पीड में ही चलेंगे और ऐसे ही पढ़ेंगे अपन सेक्शन वाइज, तो आपको वो थोड़ा ईजी भी रहेगा वो, और आप बाद में बुक से पढ़ लो एक बार तो, अ, पूरा कवर हो जाएगा वो, और क्वेश्चन आंसर्स देखते जाओ, ठीक है। और आरटीपी ज़रूर करना, आरटीपी से कई क्वेश्चन वैसे के वैसे फंस जाते हैं, सो वैसा अलॉन्ग विथ नेम्स अमाउंट सब वैसे के वैसे फंस जाते हैं, सो आरटीपी ज़रूर करना, ठीक है। चलो सो कंक्लूड करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.